ये जो हम लोग Bhagavad Gita का अध्याय पढ़ रहे हैं या पूरा सेक्शन ही जब हमने दूसरे अध्याय में पढ़ा, तीसरे में अध्याय में पढ़ा, तो आप ये तो समझ ही रहे हैं कि अंतःकरण की शुद्धि के बिना ज्ञान की प्राप्ति नहीं होती। ये तो आप लोग समझ ही गए होंगे, चित्त की शुद्धि के बिना। इस संबंध में भी Hare Krishna मंत्र से अधिक तो कुछ चित्त शुद्ध करने वाला है नहीं, तो इस पर एक बात बोल करके फिर हम आगे बढ़ेंगे। कुछ परम पूज्य राधानाथ महाराज से एक व्यक्ति पूछ रहे हैं, मेरे पास रिकॉर्डिंग है इंग्लिश में, कि हम लोग प्राय मैकेनिकली जब करते रहते हैं तो उसको कैसे हम चेंज कर सकते हैं, हृदय से कैसे नाम उच्चारण कर सकते हैं। और प्रायः हम लोग कहेंगे हृदय से मतलब हम बस रो रहे हैं, पुटकार क्या चित्कार कर रहे हैं, ओ कृष्णा ऐसा करके। लेकिन महाराज ने एक बहुत ही सुंदर एंगल दिया इसका। कह रहे हैं इंग्लिश में पहले बोले कि देखिए, your heart is the seat of all your desires. जो चित्त है वहीं पे सारी इच्छाएं उत्पन्न होती हैं। तो अगर हम इस इच्छा से जप कर रहे हैं कि हमारा हृदय शुद्ध हो जाए, लाइक सिंसियरली हमारा ये उद्देश्य है, हमारी इच्छा है कि हमें भगवान की प्रेमा भक्ति प्राप्त हो, हमारे हृदय शुद्ध हो जाए। जो भी जानते हैं कि हृदय शुद्ध होगा तो प्रेमा भक्ति प्रकट होने लग जाएगी। तो ये है हृदय से जप करना। बड़ा इंटरेस्टिंग है, क्योंकि यह हम आज से ही कर सकते हैं। इसमें दीक्षा की अपेक्षा नहीं है कि दीक्षा ले या नहीं, वो तो आगे की बात होगी। लेकिन मेरे को लाइक जेन्युइनली आप देखेंगे कुछ हम प्राप्त करना चाहते हैं तो इधर से कुछ इच्छा आती है, हृदय वाले एरिया में आती है इच्छा। क्या आप लोग अनुभव नहीं करते इस बात को? एकदम हृदय वाले हृदय आपके एरिया में, बल्कि बहुत ही चीज़ नहीं मिलती है तो खालीपन का अनुभव होता है, ये नहीं मिल रही है, नहीं मिल रही है, ऐसे करके देखेंगे आप फिजिकली भी अनुभव कर सकते हैं कि हृदय वाले स्थान में इधर नहीं आती इच्छा। एक्चुअली फील करते हैं हृदय वाले स्थान में। मैं बोल ही रहा हूँ या आप लोगों ने ऐसा, मेरे खाने की कुछ इच्छा है कि जहाँ जाने की इच्छा, इधर एकदम हृदय में महसूस होता है। एक्चुअली इस सीट, अनाहत चक्र कह लीजिए, कुछ भी कह लीजिए, मुझे नहीं डेफिनेशन में नहीं दे रहा हूँ, हृदय चक्र में आप अनुभव करते हैं, हृदय के स्थान में अनुभव करते हैं। मैं हृदय से तुमसे प्रेम करता हूँ, व्हाटएवर। कहने का अर्थ यह है कि इच्छा, इच्छा है ना, एक मतलब बहुत प्रबल इच्छा, लालसा को महाराज रेफर कर रहे थे कि मुझे भगवान का प्रेम भक्ति चाहिए। और आप जानते हैं कि श्रवण आदि शुद्ध चित्ते करिबे उदय, बिल्कुल स्पष्ट है कि भगवान का प्रेम नित्य सिद्ध रूप से हमारे हृदय में विद्यमान है। तो अब वही बात है, जैसे यहाँ हम सुन रहे हैं कि आत्मा का आत्मा है, आत्मा का अनुभव नहीं कर पा रहे हो तो कर्मयोग करो। अब भगवान के प्रति प्रेम तो है, प्रेम है, लेकिन प्रेम का अनुभव नहीं कर पा रहे हैं, तो क्यों नहीं कर पा रहे हैं? हृदय अशुद्ध है। तो जब हम लोग जप करने बैठे हैं या जैसे भी हम गीता पढ़ने बैठे हैं, हम जानते हैं, हम लोग को अनुभव है कि चित्त पे सीधे प्रभाव होता है सुनने का। अग्रीड? मैं कुछ बोल रहा हूं उसमें आपको कुछ रस जरूर मिल रहा होगा। बोर, बोर होना भी एक रस है।
बोर होना भी एक रस है। क्या बकवास कर रहे हैं, बोरिंग सी बातें बोल रहे हैं, वो है भी एक रस है, कैच कर रहे हैं आप। बोरिंग लगना भी एक रस है, अच्छा लगना भी एक रस है, लेकिन इन दोनों का अनुभव तभी होगा जब सुनेंगे। नहीं सुनेंगे तो ना तो बोरिंग लगेगा, ना अच्छा लगेगा, ना कुछ भी भावना नहीं आएगी। तो यह तो आप देख रहे हैं कि जैसे बोल रहा हूं उसका प्रभाव तुरंत चित्त में हो रहा है। मेरे ख्याल से सब बुद्धिमान लोग समझ रहे होंगे। बुद्धि की शुद्धि, चित्त की शुद्धि का एकदम एक्यूट सीधा तरीका है सुनना। I think it's very clear, इसमें कोई संदेह तो किसी को नहीं होगा, समझ में आ रहा होगा। तो जब हम पूरा प्रयास जप में सुनने का कर रहे हैं, तब हम ये प्रस्तुत कर रहे हैं कि भगवान को प्रस्तुत कर रहे हैं अपने मतलब how to say that, यही प्रस्तुत भगवान को सामने कर रहे हैं कि प्रकाशित कर रहे हैं भगवान को कि हम सही में अपने हृदय को शुद्ध करना चाहते हैं। Make sense? That is chanting from heart. बड़ा सुंदर है। अब आप थोड़ा मनन करेंगे तो समझ आएगा, नहीं तो चैंटिंग फ्रॉम हार्ट का मतलब हम सोचते हैं बस खाली इमोशंस आएंगे, लेकिन डिजायर भी तो हृदय में ही है। तो किस इंटेंशन से हरि नाम जप कर रहा है? देखो, मैं एक भक्त को बार बार डांटता हूं कि आप गीता क्लास में आते हैं, आप सो जाते हैं, तो क्या वाकई आप सुनना चाहते हैं इस बात को? क्योंकि अगर वाकई सुनना चाहेगा तो व्यक्ति नहीं सोएगा। ये देखिए, मैं जब मुझे गुस्सा इस बात पे आएगा कि आप इस बात को समझ ना पाओ, मैं इस मैं डांट नहीं रहा हूं, मैं अब बस गुस्सा इस बात पे आएगा कि भाई आप ये समझो कि मैं डांट रहा हूं। मेरी बात समझ पा रहे हैं? हम विवेक जागृत कराने की बात है। आप खुद विचार कीजिए कि अगर मान लीजिए कोई धन के प्रति आसक्त है, कितना भी सो रहा हो, नींद आती हो उसकी, धन मिलने लग जाएगा, धन मिलने की अपॉर्चुनिटी होगी, धन मिलने की अपॉर्चुनिटी की बात होगी, तब भी नहीं सोएगा। आप थोड़ा विचार कीजिएगा। ये ये विचार विवेक देने का प्रयास किया जा रहा है, कोई डांट नहीं दी जा रही है। डांट करके कोई भक्त बनता है क्या? ऐसा थोड़ा होता है। डांट डांट के प्रेम कराते हैं किसी से, ऐसा नहीं होता है। तो ये विचार कीजिएगा। यहां पे भी आप देखिए, अर्जुन की बहुत उत्कट इच्छा है अपने श्रेय को निश्चित करने के लिए, है कि नहीं? और देखिए दूसरे अध्याय को बहुत ध्यानपूर्वक सुने हैं कि श्लोक को, इसलिए वो बैलेंस कर पा रहे हैं, ये बात है वो बात है। आप हमको फिर भी बताइए कि हमारा श्रेय कैसे होगा। बहुत ध्यानपूर्वक श्रवण कर रहे हैं, तो थोड़ा सा समझने का प्रयास कीजिए। इसको आप धारण करेंगे तो चित्त पे तुरंत प्रभाव देखेंगे जो हम सुन रहे हैं इस बात का। ओके, सो हम अपने श्लोक पे देखते हैं।
भगवान ने 3.4 में क्या बोला था? भगवान की बात सुन रहे हैं। भगवान ने कहा कि कर्मों को नहीं करने से व्यक्ति को नैष्कर्म्यता नहीं प्राप्त होती है, आध्यात्मिक ज्ञान प्राप्त नहीं होता है, और न ही संन्यास लेने से व्यक्ति को सिद्धि मिलती है। और अभी को पहले एक बार बोल लीजिए, न कर्मणामनारंभान नैष्कर्म्यम पुरुषोष्णुते न च संन्यसनादेव सिद्धिम समधिगच्छति। और कर्मों को न करने से निष्कर्मता नहीं प्राप्त हो जाती है। निष्कर्म का मतलब होता है आत्मज्ञान नहीं प्राप्त होता है। इसको थोड़ा समझने का प्रयास कीजिए, नैष्कर्म क्या समझाएंगे, शब्द बड़े नए नए से लगते हैं। देखिए आपसे भी कोई पूछेगा तो क्या बताएंगे। देखिए सिंपल सी बात है, अभी हमारा एक स्वभाव है कि नहीं, स्त्री का एक स्वभाव हो सकता है, पुरुष का स्वभाव, ये विभाजन कर लीजिए, उसमें भी कितने विभाजन, एक ब्राह्मणी स्त्री का स्वभाव अलग होगा, एक क्षत्रिय क्षत्रियाणी का अलग स्वभाव होगा, एक वैश्य स्त्री का अलग स्वभाव होगा। बहुत सी माता जी लोग दुकान में बैठने बड़े रुचि रखती है, दुकान समझ रही हो, बिजनेस में करेंगे कुछ बेचेंगी, उनको बड़ा खुशी लगती है उसमें। और कुछ बहुत सी माता जी टीचर पढ़ा होती है, उनको पढ़ाना अच्छा लगता है। अब देखेंगे सबका माताओं में अलग अलग इस तरह से चार विभाजन कर दीजिए, और पुरुषों में भी ऐसे कर दीजिए, पुरुष ब्राह्मण, पुरुष क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, ऐसे करके। तो ये स्वभाव क्या है? ये हमारा कंडीशन स्वभाव है, और ये स्वभाव हमको कुछ कार्य करने के लिए प्रवृत्तित करता है, प्रवृत्त मतलब बाध्य कर देता है। लेकिन जब हम अपने इसी स्वभाव को भगवान को समर्पित कर देते हैं, अर्थात उन कर्मों को भगवान को समर्पित करते हैं, धीरे धीरे करके ये स्वभाव डिसॉल्व होने लग जाता है और आत्मा का जो वाकई गुण है वो प्रकाशित होने लगता है। आप समझ पाते हैं मेरी बातें? तो आत्मा का जब अनुभूति होने लगी तो उसका स्वभाव समाप्त, तो उसको उसके अनुसार कार्य नहीं करना पड़ेगा। स्वभाव चेंज होता है। जैसे कि आप देखिए विश्वामित्र का स्वभाव था, कैसा था? क्षत्रिय का स्वभाव था, लेकिन तपस्या करके भक्ति करके वह चेंज हो गया, वो ब्राह्मण परिवर्तित हो गए। मैं समझा पता ना, मेक सेंस टू यू? जैसे मान लीजिए मैं अब लाल कपड़े की वजह से तो गीता नहीं बोल रहा हूं ना, अब तो समझ में आ गया होगा। मान लो मैं काला कपड़ा एक दिन ट्राई, ट्राई नहीं करना चाहता, मान लो काला कपड़ा पहन के आ जाऊं, तब भी गीता बोलूंगा कि नहीं? और लाल या पीला, न्यू डिवोटी बन जाऊं, पीला कपड़ा पहन के आ जाऊं, तब भी गीता का ज्ञान तो रहेगा कि नहीं? ये, ये आप देख रहे हैं, ड्रेस चाहे कुछ भी पहन रहा हूं, जीन्स पैंट पहन के आ जाऊं, काला चश्मा ला के <laughs> सुने तो सुनेंगे नहीं आप लोग, लेकिन अगर भगवान ऐसा करना नहीं, मुझे पहनना नहीं, आज तक कभी पहनना नहीं पड़ा मेरे को, मैं बोल रहा हूँ कपड़ा चाहे कुछ भी पहनिए, ज्ञान तो फिक्स रहा ना, और मैं उस कपड़े के अनुसार नहीं काम कर रहा हूँ, काम तो वही गीता का बोलने का करूंगा ना।
भक्ति के कार्य करेंगे तो स्वभाव की पकड़ छूटने लगती है जब व्यक्ति नैष्कर्म्य को प्राप्त होता है। उसके अनुसार उसे कार्य नहीं करना पड़ेगा, लेकिन जब तक स्वभाव की पकड़ है तब तक उसको वर्णाश्रम के नियमों का पालन करना होगा और वह निष्काम भावना से करना होगा। ये निष्काम कर्मयोग के लिए, ऐसा नहीं कि आप भक्तों को सब चले सोचे अच्छा अब हमको क्या करना है क्षत्रिय के रूप में, ये नहीं, <laughs> ऐसा नहीं है, लेकिन एक सिद्धांत यहाँ बताया जा रहा है। अच्छा तो वो संन्यास लेके भाग जाए तो ना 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 ना, ज्ञान शून्य चित्त अशुद्ध अवस्था में है और ज्ञान नहीं है, ऐसी अवस्था में लिया गया संन्यास सिद्धि अर्थात मोक्ष की प्राप्ति नहीं कराता। और हम कर्म ही ना करें तो हम नहीं करते कर्म, कर्म करेंगे ही नहीं तो बंधन नहीं लगेगा। तो भगवान अब इस बात को बहुत सुंदर तरह से समझा रहे हैं कि देखिए, कर्मों की आसक्ति को त्यागना है। क्या आसक्ति है कर्म की? मैं स्वतंत्र करता हूं, इसके फल को मैं भोगूंगा। याद आ रहा है सब बातें? तो कर्मों की आसक्ति को त्यागना है, कर्मों को स्वरूपतः कोई नहीं त्याग सकता, ये बात यहां बोल रहे हैं। ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है, चाहे वो विज्ञान मतलब मूर्ख हो चाहे वो ज्ञानी, कि वो कुछ कर्म ना करे। तो स्वरूपतः कर्मों को नहीं त्यागा जा सकता है, लेकिन कर्मों की आसक्ति को त्यागा जा सकता है। तो इस बात को यहाँ पे समझा रहे हैं कि कर्मों की आसक्ति को त्यागने के लिए बोल रहा हूं, क्योंकि स्वरूपतः कि भाई कोई जीव कर्म ही ना करे ऐसा नहीं हो सकता है। जो स्वरूप सिद्ध व्यक्ति वो भी कुछ तो करेगा, बल्कि वो तो बहुत कुछ करेगा। उसे कृष्ण की सेवा के लिए बहुत सारे कार्य करने। भाई गीता सुनने के बाद भी अर्जुन युद्ध ही किए ना, तो कर्म तो नहीं त्यागे, लेकिन उसकी आसक्ति को त्याग दिए कि नहीं त्याग दिए? और इसी कारण से वो भगवान को प्रसन्न किया, भगवान के भक्त बने। Is it okay? भाई देखिए, आप इसको बहुत आसानी से समझ लीजिए कि कहो कि खाना नहीं बनाना है, खाना नहीं बनाना है, ये कैसे चलेगा? लेकिन खाना बनाते समय क्या मान मानसिकता होती है? मुझे अच्छा लगता है, मैं खाऊंगा इसको। ये सामान्यतः जगत में होता है, लोग इस प्रकार सोच रहे हैं। लेकिन आपने क्या किया? नहीं नहीं नहीं, मैं कहाँ स्वतंत्र करता हूँ, सारी वस्तुएं तो भगवान दी हैं, भगवान को अर्पित करके ग्रहण करेंगे। इजी, बहुत सिंपल सी बात है, बहुत ईजी है, बहुत प्रैक्टिकल है। मेरी बात शायद सभी लोग समझ रहे होंगे। और पहले भी प्रभुपाद जी बोल चुके हैं, भाई कोई मान लो बनिया है, क्षत्रिय है, जो, जो कुछ भी है, उसकी प्रवृत्ति को आप नहीं रोक सकते, नहीं रोक सकते, नहीं रोक सकते, नहीं रोक सकते। वो करेगा ही, वो करेगा ही, वो करेगा ही, वो छुप के कैसे भी करके जो, जो उसको बिजनेस करना है वो करेगा ही। मैं एग्जाम्पल आपको दे रहा हूँ, मेरी दीदी आईएएस की तैयारी इतना किसकी तैयारी कर रही थी, मैंने पूछा तुम क्या नौकरी कर पाओगी? उसका हुआ भी नहीं पूरी तरह से, लेकिन जो भी है, नहीं। <laughs> उत्तर था नहीं। उसका स्वभाव है वैश्य का बिजनेस। और मुझसे आप कहेंगे नौकरी कर पाऊंगा, मैं नहीं। बिजनेस कर पाओगे, वह भी नहीं।
है कि नहीं? कुछ लोग होते हैं जो पैसे के बारे में सोच ही नहीं सकते, कुछ लोग पैसे के अलावा कुछ नहीं सोच सकते। तो ठीक है, दोनों ही लोग भगवान के बारे में सोचो, उसको जोड़ो भगवान से। आपको पैसे करने की, प्राप्त करने की इच्छा तो पैसे भगवान की सेवा में लगाइए, आपको ज्ञान प्राप्त करने की इच्छा तो ज्ञान को भगवान की सेवा में लगाइए। डज दैट मेक सेंस? आप लोग ये देख रहे हैं कि ये कितना कंफर्टेबल पोजीशन है। आपको जो करना अच्छा लगता है, obviously it has to be धार्मिक, तो वह भगवान की सेवा में लगा दीजिए। क्या कठिनाई है? बहुत अच्छी चीज भगवान बता रहे हैं। स्वरूपतः हम कर्म को नहीं त्याग सकते, लेकिन कर्मों के प्रति आसक्ति को त्यागना ठीक है। मेरे पीछे बोलिए। तो इसलिए यह सोचना कि भाई हम कर्म त्याग देंगे और उस प्रकार से कर्म के बंधनों से मुक्त हो जाएंगे, ये असंभव है। मुझे इस पर हंसी आ रही है, एक बात पर बोल रहा हूँ। मेरी माँ को कहीं से दिन सुन ली थी जब यहाँ पे थी, जीवित थी, एकादशी में मौन रखना है। कुछ तो किसी दिन सोच रही थी मौन रखना है, कौन सी एकादशी थी? दस बजे तक <laughs> माँ और चुप, आप जानती हैं चुप रहने वाली हो, दस बजे तक उसे रहा नहीं गया, जप कर रही जप कर रही, इशारों से बात कर रही, फिर बोल ही पड़े, कहते हमसे नहीं होगा। मैंने कहा कौन बोला आपको इस प्रकार से अपनी वाणी को चुप करने के लिए? अब भगवान की जप कीजिए, चौसठ के आई, सौ माला करो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप जो लगातार बोलने में तो, तो उत्साहित आप देख ही रहे, उससे कहो चुप रहो, ओह बहुत टफ है, नहीं हो पाएगा। बल्कि मुझे इतनी हंसी आ रही है, उनको खाना बनाने का इतना शौक है कि कल आज उनको पता नहीं आज बारह बजे मरना है, उससे पहले <laughs> लैया बना रही है, बना रही है। मैं देखा कि मैं, मैं जब वो आई यहाँ पे तो मैं उनको लगा दिया सेवा करो, जितना चाहो जप करो, जितना चाहो सेवा करो, टांग उधर कर करके पेंटिंग चालू हो रही है, <laughs> we can not, we can not stop. ये प्रैक्टिकल हमने देखा और बहुत खुश थी इस प्रकार से करके, प्रैक्टिकल से कहा। इसलिए आप अपनी प्रवृत्ति को देखिए कैसे भगवान की सेवा में लगाएंगे। तो एक बात समझ लीजिएगा, एक बात सूत्र समझ लीजिए, अगर आप भगवान के लिए कोई निष्काम काम करते हो ना कर्म, बड़ा सुख मिलता है। वो पैसे लेकर के सुख मिलता है, पैसे लेकर के सुख मिलता ही नहीं सेवा में। सेवा तो आपकी सेवा तभी होती है जब आप निष्काम भाव से कीजिए। कृष्ण की सेवा निष्काम भाव से होनी चाहिए। दुनिया में तो पैसे लेके जो कुछ कर रहे हो कर रहे हो, लेकिन जो भगवान की सेवा होती है निष्काम भाव से, उसका एक अलग टेस्ट होता है, उसको एक्सप्लेन नहीं कर सकते, उसकी खुशबू अलग ही होती है। वो उसका स्वाद चखने का प्रयास कीजिए। केवल शुद्धिकरण के लिए नहीं है, वो है शुद्धिकरण तो होता ही है, उसका एक सुख है। And that has, that can, that can only be experienced. मैं सोचूं मुझे कितने पैसे मिलेंगे इस गीता क्लास के, तो कभी कुछ नहीं निकलेगा मुख से, कभी नहीं हो सकता। न हि कश्चित् क्षणमपि जातु तिष्ठत्य कर्म कृ,
न हि कश्चित् क्षणमपि जातु तिष्ठत्य कर्म कृत्।
कार्यते हि वशः कर्म सर्वः प्रकृतिजैर्गुणैः।
कार्यते हि वशः कर्म सर्वा प्रकृतिजैर्गुणैः।
न हि कश्चित् क्षणमपि जातु तिष्ठत्य कर्म कृ,
न हि कश्चित् क्षणमपि जातु तिष्ठत्य कर्म कृत्।
कार्यते हि वशः कर्म सर्वः प्रकृतिजैर्गुणैः।
कार्यते ह्यवशः कर्म सर्वः प्रकृतिजैर्गुणैः।
बहुत अच्छा श्लोक है, मैं बहुत ज़्यादा उत्साहित हूँ बोलने के लिए, बहुत अच्छा है श्लोक।
प्रत्येक व्यक्ति को प्रकृति से अर्जित गुणों के अनुसार विवश होकर कर्म करना पड़ता है। अतः कोई भी एक क्षण भर के लिए भी, अतः कोई भी एक क्षण भर के लिए भी बिना कर्म किए नहीं रह सकता है। कोई भी एक क्षण भर के लिए भी, एक क्षण भर के लिए भी बिना कर्म किए नहीं रह सकता। सांस तो ले रहे हो <laughs> कुछ तो लोगे, सांस लोगे, कुछ सोचोगे, कुछ तो करोगे। और आपने देखा होगा कि आप सोचते रहिए आप, और फिर करने भी लग जाएंगे। अरे करें गलत कार्य कर रहे हैं, सोचे बिना रह जाएंगे क्या बताइए। <laughs> नॉट हर क्षण कुछ, यहाँ तक हम लोग सो, सोते हैं तब भी स्वप्न में कुछ कुछ, कितना कुछ कुछ करते रहते हैं। <laughs> ये बात समझने वाली होगी। अन्वय देखिए, जातु किसी काल में, जातु कश्चित कोई भी ज्ञानी या अज्ञ व्यक्ति, श्रीधर स्वामी की टीका को मैं इसमें जोड़ लिया हूं। तो कश्चित मतलब कोई भी, कोई भी का मतलब ज्ञानी या अज्ञानी, इसके अलावा कौन दूसरा तीसरा व्यक्ति कौन है? नहीं है कोई। कितना सुंदर अर्थ ले लिया ना, कश्चित को दो भाग में डिवाइड कर दिया है, ज्ञानी और अज्ञानी। कितना ब्रिलियंट अर्थ लिया गया है। चाहे ज्ञानी हो वह भी कुछ कर रहा है भाई, जो मान लो आत्मज्ञानी है तो ऐसा नहीं कि वो कुछ कर नहीं रहा है, वो अपने आत्मज्ञान को बढ़ाने के लिए कर रहा है। बहुत से लोग आप लोगों को बोलते होंगे तुम लोग कुछ करते क्यों नहीं, और आप कह रहे हैं अरे भाई इतना करने के लिए है कि ओहो पूरा कहाँ हो रहा है जो कर रहे हैं, है कि नहीं। भागवत दिख रहे ना, सागर है उसमें तो डूब ही गए हैं, बाहर ही नहीं आ रहे हम लोग, <laughs> है कि नहीं। Bhagavad Gita कहाँ समझ में आई, अभी तो बहुत पढ़ना है, ईशो उपनिषद तो पढ़ा ही नहीं, नेक्टर ऑफ इंस्ट्रक्शन रह गया, नेक्टर ऑफ इंस्ट्रक्शन रह गया, ओहो। फिर उनको पहले सीखो, फिर सीखना है, फिर अप्लाई करना। आप देख ही रहे होंगे ना इतना बड़ा प्रोजेक्ट है, इतने व्यस्त आप लोग भौतिकतावादी जीवन में नहीं रहते होंगे, बल्कि आप कहते हैं बोर लग रहा है इस समय, बहुत बहुत होता थोड़ा धूप सेक रहे होते मगरमच्छ की तरह। <laughs> कुकरैल है लखनऊ में से, वहां की बात याद आ गई एकदम से। प्राय लोग छोड़ते हैं मुंह मुंह फाड़ते रहते हैं <laughs> कि नहीं, इतना इतना। और अच्छा ये भी है कि बिजनेस है, बिजीनेस है, बिजीनेस है, लेकिन प्रेशर नहीं, प्रेशर भी है लेकिन आनंद है इसमें। आप देख रहे होंगे कि अच्छा कितने लोगों का अनुभव कि पहले से अधिक एक्टिव हैं। यस वेरी गुड, बहुत सारे कार्य करने के लिए। और आपको कुछ लगा नहीं ना कि कुछ किया है, सुबह से तीन बजे से वक्त लोग उठे हुए हैं और कितना हो गया, सात घंटा हो गया है ऑलमोस्ट, नौ, बारह, साढ़े ग्यारह, बारह बजे तक चलता रहेगा तो नौ घंटा हो जाता है, फिर शाम को फिर। लेकिन आपको कभी लगता है कि हम लोग बहुत परेशान हैं ये <laughs> कुछ भी नहीं ना, कुछ भी नहीं लगता है, बल्कि लगता है कब वो दिन आएगा कि हम बाईस घंटे bhajan कर सकेंगे। अभी तो बहुत दूर है, वो कहाँ पहुंच रहे हैं, लेकिन एक है स्टैंडर्ड तो आचार्यों ने स्थापित किया हुआ है। खैर कहने का अर्थ है कि जो ज्ञानी व्यक्ति वह भी अपने ज्ञान को बढ़ाने के लिए, ज्ञान से अर्थ है भक्ति की बात, भक्ति को बढ़ाने के लिए लगा रहता है। और जो मूर्ख है वह भी लगे रहते हैं। या निशा सर्वभूताना भूतानाम तस्याम जागृति संयमी, यस्याम जागृति भूतानि सा निशा पश्यतो मुनि। दोनों की दिन और रात हैं, तो दोनों लोग एक्टिव हैं। एक लोग भोग प्राप्त करने में लगे हुए हैं और दूसरा व्यक्ति इंद्रियों को संयम करने में लगा है, लेकिन कर्म करना कोई नहीं छोड़ रहा है, क्योंकि जीव का नेचर सब स्वरूप ही है कि कुछ करा, कुछ सेवा करेगा, उस सेवा करके ही सुख मिलता है। ठीक है, और सुख हमको हमेशा चाहिए। क्षणम अपि क्षण मात्र भी अकर्मकृत, बिना कर्म किए न ही तिष्ठन्ति, तिष्ठति, रह ही नहीं सकता। तिष्ठति मतलब बैठ सकता। अरे चुपचाप बैठो, नहीं बैठ सकते। <laughs> किसी को बोलो भाई चुपचाप बैठो, नहीं बैठ सकते। <laughs> चुपचाप बैठिए आप, <laughs> फिर कुछ सोचता बैठेगा। ये तो पनिशमेंट बच्चों को दिया जाता है, बैठो चुपचाप ऐसे कर, कितनी देर बच्चा बैठा रहेगा, कोई सुख मिलेगा उसको? ये कोई तरीका नहीं है, नहीं बैठ सकते चुपचाप। सर्व ही, क्योंकि सभी प्रकृति, सभी का मतलब सभी लोग, क्योंकि सभी लोग प्रकृति जय है, स्वभाव से उत्पन्न। स्वभाव क्या होता है? अनादिकाल से जीव भोग वासना से वासित है। शास्त्र के अनुसार तो करता नहीं कार्य, शास्त्रज कार्य नहीं करता है, वो प्रकृति जो कार्य करता है, उसकी प्रकृति ऐसी हो गई है। हमने देखा है इसके, अरे इनकी तो रजोगुणी प्रकृति है, इनकी तमोगुणी प्रकृति है। तो प्रकृति का मतलब यहाँ था स्वभाव। तो मान लो उसकी भूख की इच्छा है, उसने मिर्ची के अचार खाना शुरू कर दिया, उसको पता नहीं था कि खाना चाहिए कि नहीं खाना चाहिए, तो अब वो उसका प्रभाव उसके चित्त पे आने लग जाएगा और वह मिर्ची के अचार के प्रति आसक्त हो जाएगा, उसका रजोगुण बढ़ता चला जाएगा। समझ पा रहे हैं मेरी बात? अज्ञान में व्यक्ति क्या कर रहा है उसे नहीं पता है, उसे लगता है यही तो करना चाहिए, और उसको वो ग्रहण करता रहता है, बाद में अभ्यस्त हो जाता है उसी चीज़ को उसको ग्रहण करने के लिए। मैं समझा पा रहा हूँ, जीव का स्वभाव अनादिकाल से है, भोग की वासना से वासित है, संस्कार मैंने पढ़े उसके अनुसार वो कार्य कर रहा है। प्रकृति जाई गुण है, यहां गुण का अर्थ प्रकृति के गुण नहीं है। हर व्यक्ति का एक विशिष्ट स्वभाव है, उसके अनुसार उसके गुण हो जाते हैं। क्या गुण है? राग और द्वेष आदि गुणों के द्वारा अवशः कर्म कार्यते, विवश होकर कर्म में प्रवृत्त होते हैं। अवश विवश एक ही अर्थ है, उनका वश नहीं चलता, वह उस कर्म में प्रवर्तित होते हैं। बड़ा सुंदर श्लोक है। पिछले जन्म में मान लो मेरी ब्राह्मणिकल प्रवृत्ति थी, तो मेरा इस जन्म में ब्राह्मणिकल कार्यों में राग होगा, आसक्ति होगी। समझ पा रहे हैं? और अब बाकी अन्य कार्यों से द्वेष, मतलब उसमें मेरा इंटरेस्ट नहीं होगा। पिछले जन्म में मैं अगर वैश्य था तो इस जन्म में भी मैं वैसे चलूंगा। और प्राय ऐसा लगता है कि लोग वैश्य परिवार में जन्म लेते ही, मैं गलत नहीं बोल रहा हूँ अगर तो आप देखेंगे गुप्ता परिवार में लोग प्राय धन के प्रति बड़े नेचुरल उनकी इंक्लिनेशन रहती है। Is it not? Gupta, Goyal, Goyal भी तो हमारे ग्रुप में है, एक मिनट रुक जाओ, हाँ यस यस, मैं कभी कभी उनको मजाक में बोलता हूँ गोयल नहीं है आप लोग, गोल हैं। <laughs> साधना से गोल हो जाते हैं जप करने से। मैं गलत तो नहीं कह रहा हूँ ना, ये तो आपने देखा होगा गोयल और ये, और जैसे अभी देखो पां, जो पांडे हैं, ये जो दीक्षित लोग हैं, जनरली लोग बहुत बुद्धिमान होते हैं। वो अलग बात है कि उस बुद्धि का उपयोग नौकरी प्राप्त करने के लिए कर लेते हैं। एक्चुअली उसका उपयोग तो ब्राह्मणिकल चीज़ों में होना चाहिए, ब्राह्मण स्वतः बुद्धिमान होते हैं। लेकिन मैंने देखा है, ये मैं देखिए मैं एक, एक अपना ऑब्जर्वेशन बोल रहा हूँ। जनरली मैंने देखा कि ये जो ब्राह्मण परिवार के बच्चे हैं वो कृष्ण भावना को बड़ी आसानी से स्वीकार कर लेते हैं और तप उनके जीवन में इनबिल्ट होता है। वैसे तो भारतीय में सभी में होता है, लेकिन मैंने जनरली देखा कि उनके लिए नियम पालन करना, साधुओं का सम्मान करना, ये इनबिल्ट है। ये मेरे मैंने बहुत सारे स्टूडेंट्स को देखा है इस प्रकार से। अब भाई हम ये नहीं कह रहे कि कोई सिंह है तो वो नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है, ये भक्ति में कोई उपाधि का कोई वो नहीं, लेकिन एक जनरल टेंडेंसी मैंने देखी इस प्रकार से कि वो कल्चर लॉस्ट नहीं हुआ अभी भी भारत में है ऐसा कल्चर कि साधुओं को सम्मान करता है। अब जितना जितना वो नष्ट हो रहा है वो आगे की बात है, लेकिन है विद्यमान। लेकिन ये तो आप प्रत्यक्ष देखते हैं कि ये जो गुप्ता फैमिली है, गोयल फैमिली है, और भी और भी क्या होते हैं आप लोग, अग्रवाल, अग्रवाल मतलब बिजनेस। वो बिजनेस, जैसे देखिए बहुत से सरदार लोग बिजनेस करते हैं, नौकरी नहीं करनी होती, and this is very nice. अगर आप विचार करिए, अगर ऐसा कोई हो, समाज की व्यवस्था अगर ऐसी हो, तो तीन three by four, seventy five percent लोग नौकरी नहीं मांग रहे हैं। ब्राह्मण नहीं मांग रहा है, क्षत्रिय नहीं मांग रहा है, और वैश्य भी नहीं मांग रहे हैं। सेवेंटी फाइव परसेंट लोगों को एम्प्लॉयमेंट नहीं चाहिए, सेल्फ एम्प्लॉयड। इसमें कोई ये बार बार मैं बोल रहा हूं, जो इस व्यक्ति के जो गुण है अगर वो भगवान को समर्पित करके चलता है तो वो दिव्य है उसके लिए। महाराज कई बार तारीफ कर रहे थे, जितना क्या कहते हैं ये आप भागवतम कथा के आयोजन होता है वो कौन पैसे देते हैं, प्राय प्राय बनिया लोग देते हैं, प्राय प्राय उनके पास धन होता है और धन को भगवान की सेवा में लगाते हैं। <laughs> महाराज से व्यक्ति गुजराती बोल रहे थे, कह रहे भक्त थे, बोले महाराज जी अब हम एक रुपए की चीज दस रुपए में बेच देते हैं, लेकिन पांच रुपए भगवान को दे देते हैं। <laughs> ये उनका ऐसा कुछ तो बता रहे थे। आप देखो गुजराती में लोग भी बहुत बिजनेस में बड़े तेज होते हैं, लेकिन उनका भगवान कृष्ण के प्रति स्नेह होता है। तो भगवान कहाँ रिजेक्ट कर रहे हैं किसी को? तो भगवान कह रहे हैं भाई तुम जो भी हो, तुम्हारी जो भी प्रकृति, उसको तुम भगवान की सेवा में लगाओ। ये कहने का अर्थ। ये समझ, ये लाइन समझ में आया आपको? प्रकृति जाई गुण है, प्रकृति ज उनके स्वभाव से उत्पन्न, ऑब्वियसली स्वभाव प्रकृति के गुणों से आया, रजोगुण तमोगुण सतोगुण से, लेकिन हर व्यक्ति के चित्त में एक विशेष मिक्सचर है इन गुणों का। इसके इनफाइनाइट मिक्सचर हो सकते हैं, मतलब रजोगुण fifty sixty percent, fifty point five percent, whatever जो भी है, और ऐसे करके पैदा हुआ और व्यक्ति इस प्रकार से गुणों से युक्त होकर रहता है। मैंने देखा मेरी दीदी की दो लड़कियां हैं, पहली वाली एकदम सीधी है और दूसरी वाली दम नहीं सुनूंगी मैं, छोटी सी है एकदम, नहीं सुनूंगी मैं ऐसी बात। उसको अभी भी समझ में नहीं आ रहा, वो खुद आश्चर्यचकित थी, दोनों अलग अलग प्रकार की किसी क्यों हैं। मैंने कहा तुम मुझ में और हम अपने में अंतर नहीं देख रही हो। <laughs> लोग एकदम सिंपल सी बात नहीं समझ पा रहे हैं कि वो जन्म जन्मांतर में ऐसा होता है। आप लोगों के घर में भी जैसे देखा होगा कि एक ही माँ के दो बच्चे हैं, लेकिन सबका दोनों का अलग अलग स्वभाव है। तो वो आप स्वभाव, अब तो स्वभाव शब्द से आप परिचित होंगे, उसके अनुसार व्यक्ति कार्य करता है। और कठिनाई जानते क्या है, फिर हम कंपेयर करना शुरू करते हैं कि लड़की तो हमारी ऐसी कर रही है, लड़का वैसा क्यों नहीं कर रहा है। वो भैया वो सब दोनों लोग अलग अलग स्वभाव से कारण अवश्य अवश्य होकर कर रहे हैं, विवश होकर कर रहे हैं। हमको लग रहा है कि वो इंडिपेंडेंट है, कोई इंडिपेंडेंट नहीं है। तो बुद्धिमानी यह है, ट्रेनिंग यह है कि जो व्यक्ति जो कुछ कर सकता है उसको भगवान की सेवा में लगाया जाए। मेक सेंस? इसीलिए बोला गया वर्णाश्रम का उद्देश्य क्या है, भगवान हरि को संतुष्ट करना। ठीक, तो अब इन सभी का उद्देश्य होना चाहिए भगवान हरि को संतुष्ट करना। कैसे करेंगे? श्रवण, कीर्तन, स्मरण और पूजन, इनके लिए इस कार्य में, इस यज्ञ में इन सब की सेवाएं लगनी चाहिए। प्रभुपाद जी बहुत स्पष्ट बोलते हैं एक तात्पर्य में, ब्राह्मण बोलेगा, क्षत्रिय रक्षा करेंगे, और उसके लिए जो भी अन्न आदि की जरूरत होगी, जो कुछ व्यवस्था होगी वो बनिया लोग देंगे। बनिया मतलब वैश्य लोग देंगे, और शूद्र लोग हाथ पैर से भी कुछ सेवा कर सकते हैं। मान लो कोई प्रसादम हॉल बन रहा है, कुछ भागवत की कथा का हॉल बन रहा है, कुछ भी प्रचार के लिए कार्य हो रहा है, तो उसमें हाथ पैर के भी तो काम होते हैं, बहुत काम होते हैं हाथ पैर के। क्या बर्तन भी नहीं मार सकता है कोई? लेकिन ये नहीं है कि सुनना ही नहीं है। सुनाई पड़ रहा है मैं क्या कह रहा हूं? वो ऐसा नहीं कि बस आयोजन ही हो रहा है और सुनने ही नहीं आए। अरे कोई सुनने ही नहीं आएगा तो आयोजन का मतलब क्या हुआ? श्रीमद् भागवतम Bhagavad Gita केवल ब्राह्मणों के लिए नहीं बोली जा रही है, और यहां तो गीता तो स्पष्ट <laughs> युद्ध स्थल में बोली जा रही है, गृहस्थ के लिए बोली जा रही है। किसी गृहस्थ को थोड़ा सर खुजाना चाहिए, अरे तो ये ब्रह्मचारी लोग गीता पर पढ़ रहे हैं। आप लोगों को आक्षेप ये करना चाहिए कि ब्रह्मचारी गीता क्यों पढ़ रहे हैं। <laughs> लोग उल्टा बोलते हैं हम गृहस्थों की गीता पढ़ेंगे। तो गृहस्थ ने गृहस्थ को बोली, तो गृहस्थों की बात है, हम क्यों पढ़ रहे हैं? प्रश्न ये बना कि ब्रह्मचारी क्यों पढ़ रहे हैं, ब्रह्मचारी लोग गृहस्थी की बात क्यों सुन रहे हैं? <laughs> अगर ऐसा कहा जाए, भगवान कृष्ण गृहस्थ थे कि नहीं? तो भयंकर वाले गृहस्थ थे, सोलह हजार एक सौ आठ रानियां, और आप बच्चों का तो जोड़ ही नहीं सकते कितने नंबर थे। वो बात कर रहे हैं अर्जुन से, जिनकी शायद सुनते हैं, प्रभुपाद बोल रहे हैं बारह पत्नी थी, पता नहीं बारह कैसा है, तीन तो हम जानते हैं। <laughs> तो बताइए, देखा जाए तो गीता का प्रवचन तो गृहस्थ को देना चाहिए <laughs> है कि नहीं? तो गृहस्थों की बात। लेकिन point is that very similar, गृहस्थ और ब्रह्मचारी की बात नहीं है। जा जय कृष्ण तत्ववेत्ता सही गुरु होए, ये कहने का अर्थ है। तो ये कह रहे हैं, भगवान कह रहे हैं भाई स्वरूपता तुम कर्म नहीं तय सकते हो। हर व्यक्ति अपने प्रकृति के द्वारा उत्पन्न स्वभाव के अनुसार कार्य करता है। लेकिन एक सूत्र है, शास्त्र उसको वहीं छोड़ नहीं दे रहा है, उसकी प्रकृति के अनुसार वह शास्त्र उसको एक विहित कर्म दे रहा है, लेकिन it has to be done within the periphery of shastra. ठीक है, तुम्हारा वैश्य स्वभाव है, वेरी नाइस, लेकिन तुम अब ये नहीं कि तुम मुर्गा का बिजनेस करोगे।
ठीक है, कृषि गोरक्षा वाणिज्य करेंगे और फिर निष्काम भावना से करेंगे, आपका आत्मज्ञान बढ़ जाएगा। ये भी आप देखेंगे कि आजकल क्योंकि लोग शास्त्र नहीं मानते हैं तो पैसा कमाने के लिए कुछ भी करते हैं। अब सर्फ, सर्फ को घोल करके दूध बनाना ये कोई शास्त्र विहित बिजनेस नहीं है। ओके, तो कह रहे हैं न ही कश्चित क्षणमपि जातु तिष्ठत्य कर्म, कर्म अकर्मकृत। न ही कश्चित, कोई भी व्यक्ति, चाहे वो अज्ञानी हो चाहे वो ज्ञानी है, क्षणमपि एक क्षण के लिए भी, जातु किसी भी समय, किसी भी समय, तिष्ठति अकर्मकृत, बिना कर्म किए वो नहीं बैठ सकता। का, क्यों ऐसा? मान लो कोई पूछे तो कहते हैं कार्यते ही, कार्यते ही वशः कर्म, वह कार्यों में निश्चित ही प्रवृत्त होगा। सर्व, सभी लोग इस प्रकार से प्रवर्तित होते हैं। प्रकृति जैर गुण है, प्रकृति ज स्वभाव से उत्पन्न गुण यानी कि राग द्वेष आदि जो गुण है उसके द्वारा वह प्रवृत्त हो जाएगा। तो जब तुम राग और द्वेष के द्वारा प्रवर्तित हो ही रहे हो तो क्यों ना शास्त्र के अनुसार प्रवर्तित हो, तुम्हारा शुद्धिकरण होगा। राग और द्वेष से प्रवर्तित होगे तो तुम्हारा अधोगति होगी। लेकिन अगर हम शास्त्र की बात सुनते हैं, भगवान की बात सुनते हैं, तुम्हारी प्रगति होगी। बहुत सिंपल सी बात है। गुलाब जामुन अच्छा लगता है तो कुछ राग हृदय में इंस्टॉल्ड है कि नहीं, प्री इंस्टॉल्ड सॉफ्टवेयर, हाँ गुलाब जामुन अच्छा लगता है। लेकिन शास्त्र क्या कहता है, तुम्हें अच्छा लगता है गुलाब जामुन? हाँ यस यस यस, ठीक है, भगवान को अर्पित कर खाओ। और आप देखेंगे अपने जीवन में ऐसा करते करते आप भूल जाएंगे गुलाब जामुन को। प्रभु अभी तो ऐसा नहीं हो रहा है, तो कोई बात नहीं, खाते रहो। लिटरली मैं आपको बता रहा हूँ ऐसा होता है, केवल बुढ़ापे की बात नहीं है। आप, हम लोग का अनुभव है, अभी शुरुआत में आए थे तो खूब केक दबाओ, ये खाओ वो खाओ, चाहे कुछ भी हो जाए, न्यू भक्ता ऐसा रहता है। लेकिन जैसे जैसे आप प्रसादम ग्रहण करते रहते हैं वो धीरे धीरे करके भावना कम हो जाती है, शरीर भी साथ नहीं देता है <laughs> और आपका मन भी पवित्र हो जाता है। श्रीधरी, <clears throat> कर्मों से संन्यास का अर्थ केवल मात्र उनसे अनासक्त होना है, क्योंकि स्वरूपतः कर्मों को त्यागना संभव नहीं है, इसलिए यह श्लोक कहते हैं। बाकी टीका सब इसी में आ जाएगी गीता भूषण में, तो मैंने और नहीं लिया इसको। अब अविशुद्ध हृदय से अगर कोई वैदिक कर्म संन्यास लेता है तो वह लौकिक कर्मों में निमज्जित हो जाता है, क्योंकि ऐसा व्यक्ति कभी भी कर्म किए बिना नहीं रह सकता है। ये पिछले श्लोक से कनेक्शन है कि नहीं? न च संन्यास, संन्यास के और केवल संन्यास लेने मात्र से सिद्धिम समधि गच्छति, सिद्धि नहीं प्राप्त होती है, चित्त की शुद्धि से सिद्धि प्राप्त होती है। और ऐसे बस घर छोड़ देने से काम नहीं बनता है। प्रभुपाद समझाते हैं इसको, भाई देखो इस जगत में देखा जाता है कि लोग संन्यास ले लेते हैं, लेकिन उसके बाद हॉस्पिटल खोलते हैं। वो बोलते हैं जगत मिथ्या है और ब्रह्म सत्य है, लेकिन क्योंकि हृदय शुद्ध हुआ नहीं है, इस कारण से ब्रह्म की सत्यता और जगत की असत्यता में वह स्थित, स्थित नहीं है। और फिर वो हॉस्पिटल खोलते हैं, न सिर्फ हॉस्पिटल खोलते हैं बल्कि वह उसका एडवर्टाइजमेंट भी करते हैं कि हमने बहुत बड़ा हॉस्पिटल खोला। अब मैं कहूँ कि आज रात में एक बहुत सुंदर सपना आया, क्या सपना आया? एक मैंने बहुत विशाल हॉस्पिटल खोला जिसमें सब लोग आकर पूरी तरह ठीक हो रहे हैं। उसकी क्या वैल्यू है बताइए? बड़ा अद्भुत बात है। तो इसलिए अगर चित्त की शुद्धि नहीं है और संन्यास लिया तो वो कभी सिद्धि को प्राप्त नहीं करेगा। संन्यासी का कर्तव्य नहीं कि बैठ के अस्पताल खोलता बैठे। Is it okay? वह एक क्षण के लिए भी अक्रियाशील नहीं रह सकता है, परंतु संन्यास तो सभी कर्मों का विरोधी होता है। तो इस पर कहते हैं कि प्रकृतिज अर्थात स्वभाव से उत्पन्न गुणों के कारण, जैसे राग और द्वेष इत्यादि के कारण, वह अवश अर्थात पराधीनवत अर्थात इच्छा न होते हुए भी कार्य में नियोजित हो जाता है। अब आप समझ रहे हो इसका मतलब क्या है। देखो भाई, अर्जुन भागने का प्रयास कर रहे थे कि नहीं? कर्म संन्यास का मतलब समझते हैं, जो उसका शास्त्र विहित कर्म है उसको त्यागना। Is it okay? एक क्षत्रिय का क्षत्रिय, अभी अर्जुन की उम्र ही क्या थी पता नहीं, कि जो भी हो, यंग युवा ही थे, और तुम कहोगे हम संन्यास ले लें, संन्यास ले लें, भाग जाएं यहाँ से हम, और वो भी इसलिए ले रहे थे क्योंकि दुख हो रहा था, उन कर्मों को करने में दुख हो रहा था, इसलिए भाग रहे थे, आत्म साक्षात्कार के लिए नहीं भाग रहे थे। तो ऐसा कर्म संन्यास, ऐसा ऐसा संन्यास या ऐसा त्याग जो है वो तमोगुण में होता है। आगे गीता में बताएंगे, काया क्लेश भयात त्यजेत, काया को क्लेश होगा, इसको इस कारण से कोई त्याग कर रहा है तो ये व्यक्ति का वो तमोगुण हो। तमोगुण में किया गया कोई भी कार्य ज्ञान को उत्पन्न नहीं कराएगा। आप जानते हैं कि तमोगुण आवरक होता है, प्रकाशक नहीं होता है। अब आप लोग कहेंगे कि भाई इस्कॉन में हम देख रहे हैं नए नए यंग लोग भी संन्यास ले लेते हैं, या जब पहले ले लिया करते थे, या महाप्रभु ने 24 साल में संन्यास ले लिया। देखिए वो कर्म संन्यास नहीं, वो भक्ति संन्यास है, जिसमें तीनों नहीं, मन, वचन और कर्म को भगवान की सेवा में लगाने रहते हैं। अब मुझे इनसे किसी भी प्रकार से जगत की सेवा नहीं करनी है, ये है संन्यास का अर्थ। वैसे ये संन्यास आप घर में आज ही से ले सकते हैं। मैं तो झाड़ू के अलावा कुछ और दंड को जानती नहीं, मालूम आते चाहिए झाड़ू में हमारे पास झाड़ू है, क्या वो चलेगा संन्यास दंड के रूप में? हाँ वो भी चलेगा। अगर आप झाड़ू भगवान की सेवा के रूप में लगा रही हैं तो संन्यासी हैं, बस सिंपल सी बात है। It's very easy. बताए, प्राय लोग संन्यास, शायद प्राय तो नहीं कह सकते, शायद लोग संन्यास कुछ सिचुएशन में पद प्रतिष्ठा प्राप्त करने के लिए लेते हैं। जो संन्यास आपको अवेलेबल है तो लेने की क्या जरूरत है?
कैच किया आपने? जब संन्यास अवेलेबल है घर में ही तो लेने की क्या जरूरत है? अरे प्रभुपाद इसको क्लियर, एकदम दम क्लियर करेंगे। पहले घर में अभ्यास कीजिए संन्यास लेने का, हर कर्म को भगवान के प्रति अर्पित करने का प्रयास कीजिए, वो संन्यास। हृदय में आप चेक कीजिए इस बात को कि मैं ये कर रहा हूं, किस उद्देश्य से कर रहा हूं, क्या इंटेंशन है। Is it for Krishna's pleasure, ये कृष्ण की प्रसन्नता के लिए है, या इसमें मैं कुछ अपना कुछ वापस चाहता हूं, कुछ अपना शेयर्स होता है ना, कंपनी में इन्वेस्ट किया, 80% आपका है, 5% हमारा है, 10% हमारा, ऐसे कर। जब हृदय शुद्ध होगा व्यक्ति का तो हर चीज भगवान की सेवा के लिए करेगा। तो उस तरह का संन्यास तो ठीक है, अच्छी बात है, नहीं तो कठिनाई होती है। मैं थोड़ा सा मजाक करूं, कल एक भक्त, हम नाम नहीं बताएंगे, नाम नहीं बता रहे, नाम नहीं बता रहे, लेकिन हम खाली देख रहे हैं यहाँ पर सामने बैठे हैं, आ गए वृंदावन, बहुत अच्छी बात है, आ गए वृंदावन, वेरी नाइस, कर्म संन्यास ले लिया, कर्म संन्यास लिया कि नहीं, नौकरी वोकरी छोड़ करके हाँ हम रहेंगे, भजन करेंगे, बहुत अच्छी बात। फिर कल मैसेज आया, वो हमारी बुआ जी मर रही हैं, मर गई हैं, तो अब चले वहाँ देखने के लिए। हमने कहा भाई यही इसीलिए आए वृंदावन आप। मैंने कहा देख, और फिर मुझे बहुत हंसी आई, पता है क्यों हंसी आई? हमने कहा ये लोग तो दोनों तो माया से मुक्त हैं, इनके लोग को खास कोई माया नहीं है, कोई स्त्री के प्रति कोई आसक्ति है नहीं, खाने पीने को आसक्ति नहीं, तो माया से हम प्राय मुक्त हैं। मैंने कहा नहीं, <laughs> माया अलग रूप में आ रही है, धागों के रूप में धागे आ रहे हैं ना, बुआ की लड़की। हमने कहा वहाँ जाओगे प्रसाद मिलेगा, कुछ होगा और रोएंगे, यहाँ तो कम से कम रहेंगे तो खुश होंगे। खैर वो नहीं गए, <laughs> वो नहीं गए, अच्छी बात है। बोला फिर दूसरा अपॉइंटमेंट ले, प्रभु जो बॉम्बे में किसी के लड़की की शादी वहाँ जाना है। हमने कहा कितने बच्चे हैं आपके? एक लड़का। हमने कहा उसकी शादी होनी है, नहीं वो करेगा नहीं। तो हमने कहा चिंता क्या है आपको, लोग इसीलिए तो जाते हैं कि भाई हमारी लड़की की शादी में आएगी, कोई नहीं आएगा। आप कहीं ये सब लौकिक बातें क्यों बोल रहे हैं? आप देखेंगे कि खैर ये लोग आ गए अब्रप्ट तो ठीक है, हम यहाँ पकड़ने वाले लोग भी हैं, लेकिन प्राय व्यक्ति अगर ऐसे में कर्म संन्यास लेता है तुरंत वर्णाश्रम में, वो स्टेबल नहीं रह पाता। यहाँ तो भक्त लोग पकड़ धकड़ करके रोक लेंगे, ठीक है ठीक है कोई बात नहीं, भक्ति करो। लेकिन ये बड़ा कठिन होता है। इसीलिए संन्यास प्राय कितनी उम्र में दिया करते थे? 75, और उससे पहले 25 साल का बड़ा कट्टर वानप्रस्थ। ये, ये आप संन्यास की बात हम तो अभी नहीं कर रहे हैं, आप देख रहे हैं कि वानप्रस्थ कितना कठिन है, जबकि इसमें कोई तपस्या करने के लिए नहीं बोल रहे हैं, लेकिन देख रहे हैं वो आसक्ति पीछे की। These things are there. देखिए, ये सब बातें कहने का प्रयोजन क्या था? प्रयोजन यही है कि ये आसक्तियां व्यक्ति को दोबारा उन कर्मों में प्रवृत्त करा देंगी, तो इसलिए धीरे धीरे छोड़ना होता है, धीरे धीरे छोड़ना होता है। प्रायः जो लोग एकदम से छोड़ते हैं उनको बहुत कठिनाई होती है, लेकिन इसके बहुत विस्तार हैं, पता है, बहुत ज़्यादा विस्तार है। कहीं पे हम लोग प्रैक्टिकल बोलेंगे अब आप छोड़ दीजिए, मतलब पचास के बाद अब कोई ग्रेजुअल का मतलब नहीं है, पचास के बाद आपको स्नैप करना है। और कहीं कहीं बोलते हैं कि नहीं अभी आप प्रवृत्तित होइए। मान लो कोई पच्चीस साल का बच्चा है, लड़का है, तो वो उसको बोलेंगे ठीक है आप शादी कर सकते हैं। उसी को बोलेंगे तुरंत संन्यास ले लो तो हालत खराब हो, तो चालीस में डर लगता है, आप पच्चीस के बाद छोड़ दीजिए। कई बार कई बार लोग बोलते हैं कि आप संन्यास नहीं दे रहे, हमने कहा अरे ब्रह्मचारी तो बन जाए <laughs> उसके बाद संन्यास लेंगे, ब्रह्मचारी नहीं बन रहा है, संन्यास लेने में बड़ी कठिनाई है, बहुत मुश्किल है, it's not an easy thing. मतलब अगर मुझसे पूछा जाए तो मुझे बहुत भय, मतलब भय लगता है, नहीं भाई संन्यास संन्यास ना ना कुछ नहीं, और घूमना पड़ेगा। मैं तो खाली मुल्ला की दौड़ मस्जिद तक, यहाँ से यहाँ ऑलरेडी क्षेत्र संन्यास लिया है, कॉलेज अपने रूम से मंदिर, मंदिर से वापस, उसका फिर इतना ये तो ये वाला तो आसान है मेरे को ट्रायंगल <laughs> लेकिन बाकी बाहर जाना पड़ेगा तो बहुत टफ है। तात्पर्य देख लीजिएगा, आप मेरी बात समझ पा रहे हैं, लेकिन जिसका इस प्रकार का स्वभाव है, उसकी चित्त की स्थिति, उसको संन्यास लेने में कोई कठिनाई नहीं होगी। हर व्यक्ति अपने स्वभाव के अनुसार कार्य करता है। बात सौ की सीधी बात ये है, और आप किसी को दोषारोपण नहीं कर सकते हैं ये ऐसा क्यों है, वो ऐसा है, मतलब स्वभाव उसका ऐसा है इसलिए वैसे कार्य कर रहा है। ये देख पाएंगे आप लोग, ठीक है। तात्पर्य, यह देहधारी जीवन का प्रश्न नहीं है, अपितु आत्मा का यह है स्वभाव है कि वह सदैव सक्रिय रहता है। बल्कि इस पे बड़ा अच्छा बताया था कि हम लोग भी बद्ध अवस्था में हैं, रस्सी से बंधे हैं तब चैन से नहीं बैठ रहे हैं। <laughs> समझ रहे हैं, कुछ करना है कुछ करना है। देखा है कुछ लोग को हम लोग कहते हैं खुजली बहुत होती है हाथ में, कुछ करना जरूर है। तो जैसे जैसे गुणों से मुक्त हो जाएंगे तो आप शांत बैठने वाले हैं। कितना अमेजिंग है ना। निर्विशेष ब्रह्मवादी क्या बोलते हैं, जब ज्ञान हो जाता है तो <clears throat> एकदम चुप हो जाता। तो कहते हैं कि इसे क्या कहते हैं, घड़ा, घड़े में पानी जब भर जाता तो आवाज नहीं आती। तो पूछोगे हम घड़े हैं, तुम घड़े में और जीव में क्या साम्यता देखते हो? आप घड़े जैसे देखते हो आप लोग, कहीं लिखा है कि जीव का स्वरूप घड़े जैसा है? घड़े का उदाहरण दे रहे हो, समझ पा रहे हैं? घड़े में पानी आधा रहता तो कहता है वो और जल गगरी छलकत जाए, ऐसा कुछ कुछ तो बोलते हैं, और भरा हुआ जल एकदम है तो उसको ज्ञान पूर्ण हो गया, कुछ नहीं बोलेगा। लेकिन प्रभुपाद जी कहते हैं जब व्यक्ति को भगवान का ज्ञान होता है तो कहता है अरे कितना बोलूं, सब तो छोटा पड़ रहा है, इतना भगवान का गुण है, इतना यश है।
समझ रहे हैं बात? तो आत्मा सदैव सक्रिय रहता है। ये तो गुणों के कारण हम लोग अभी मतलब बंधन में पड़े हुए हैं, पूरा नहीं एक्टिव हो पा रहे हैं। तब भी आप देख रहे हैं इतना कितना उछल कूद कर रहे हैं लगातार। भाई तमोगुण के कारण ही तो सोना पड़ता है, नहीं तो देखिए आचार्यगण 22 घंटा जप करते थे, भक्त मतलब भक्ति कर रहे हैं किसी ना किसी रूप में, वो अमेजिंग ना, सक्रिय रहता है। आत्मा की अनुपस्थिति में भौतिक शरीर हिल भी नहीं सकता। अच्छा, अब आप लोग बिना हिल के, बिना हिले बैठने का प्रयास कीजिए, देख रहे हैं हिलना चालू हो गया, इतना कठिन है। और, और अच्छा दूसरा, आ, आपने देखा ही होगा कि शरीर जब छूट जाता है तो अब अपने से शरीर बिल्कुल नहीं हिलता। गॉट it? तो आप देख रहे हैं ये जो हिलन फलन हो रहा है ये सब आत्मा की वजह से हो रहा है। Make sense to you? इतना तो देखने का सामर्थ्य हम लोग को रखना चाहिए ना। यह शरीर मृत वाहन के समान है जो आत्मा द्वारा चालित होता है, क्योंकि आत्मा सदैव गतिशील और सक्रिय रहता है और वह एक क्षण के लिए भी नहीं रुक सकता। देखिए ये बात आपको बहुत सिंपल लग रही है, लेकिन आप बुरा नहीं मानिएगा, मृत वाहन के लिए कितना धन की जरूरत होती है, ये हम लोग हजम नहीं कर पा रहे इस लाइन को। अगर वाकई मान लें कि ये शरीर एक मृत वाहन की तरह है, तो पहली बात तो मृत चीज के लिए चिंता की क्या जरूरत है। और जैसे मान लीजिए कैमरा है, कैमरा क्या करता हूँ, उठा करके बस बॉक्स में पैक कर देते हैं, इतना ध्यान रख, इतना ही ध्यान रखते हैं। अपने स्कूटर को कब पहुंचा था अपने हिलादनी माता जी? पहुंचती ही नहीं है। <laughs> ये बात <laughs> मैं जानबूझ के इसे प्रश्न किया कि पहुंचती ही नहीं है। और कई बार तो यह भी याद नहीं रहता है कि पेट्रोल कब भराया। हम तो इसीलिए ई बाइक को बड़ा प्रेफर करते हैं, पेट्रोल भराना ही नहीं पड़े। हम सभी लोगों को स्वीकार करना पड़ेगा इस बात को कि बड़ा जबरदस्त अहंकार है। इसके लिए मैं आप कई दिनों तक बोलता रहूंगा इस बात को। इसीलिए सादा जीवन, आप लोग को तो है ही, लेकिन सादा जीवन रखना बहुत अच्छा है, क्योंकि वस्तु जितना हम इकट्ठा करेंगे वो उतना हमारा भावना बढ़ा देगी कि मैं ये देह हूं, इस देह को, ये देह तो चलेगी नहीं इसके बिना। ये आप लोग सब देख ही पा रहे होंगे मेरी बात। अपने को सुंदर सजाने की भावना, अपने को मतलब मृत वाहन के समान जो शरीर है उसको चलाने की। कभी आप लोग ने बुरा नहीं मानेगा, आप लोग, आप लोग तो नहीं करते, पूछ रहा हूँ, कभी ये अपने स्कूटर पर लिपस्टिक लगाई है? <laughs> किसी को पूछो इस स्कूटर पर लिपस्टिक लगाई है? कभी मन में आया कि स्कूटर पे हम बिंदी लगाएं, लिपस्टिक लगाएं? अब मेरे कहने से कौन से माता जी मानने वाली हैं, लेकिन मैं वो खाली बोल रहा हूँ। आज स्कूटर को हम ये बहुत सुंदर ड्रेस बनाई है, ये <laughs> एक सिंपल जीवन व्यक्ति जिएगा, जितना सिंपल जिएंगे, सादा जिएंगे, आप देखेंगे एक लिबरेशन है मन में। मैं समझा पा रहा हूं, हमको फटे हुए कपड़े नहीं पहनने हैं, लेकिन आप देखेंगे मन में एक भावना बिल्कुल व्यक्ति उससे फ्री होता जा रहा है कि मैं लोगों से अलग दिख रहा हूँ। आज मैं बाइक स्टैंड पे था, बड़ा इंटरेस्टिंग रिफ्लेक्शन आ रहे थे। हमने कहा अलग अलग बाइक्स क्यों हैं, काम तो वही है, दो पहिए और इंजन और सब कुछ, ज़्यादा अंतर नहीं होता दोनों बाइक्स में। ये केवल अहंकार का प्रस्तुतिकरण है कि मैं अलग दिखूं, मैं अलग दिखूं, मैं अलग दिखूं, अलग दिखूं, अलग हूं नहीं, खाली अलग दिखूं। सुनाई पड़ा? प्राय तो जगत में सब लोग आहार निद्रा भय मैथुन कर रहे हैं, तो अलग हुए कहाँ, खाली अलग दिख रहे हैं, है कि नहीं? और आप देख रहे हैं कि जप कर रहे हैं, भक्ति कर रहे हैं, एकदम मुक्त हो गए उसके बाद। भाई हमें कोई देखे नहीं, हम भजन कर रहे हैं, डिस्टर्ब नहीं कर रहे हैं कि नहीं? बहुत से भक्तों का होगा जप कर रहे होंगे, एकांत में हम लोग जप कर रहे हैं, बस देखो नहीं हमको, डिस्टर्ब नहीं करो, करने दो हमको बस। दिखे कब गीता क्लास दे रहे तब अपना बाकी टाइम ज्यादा दिखे नहीं। आप लोग ऐसा अनुभव कर रहे हो कैसा होता है, ज्यादा दिखना नहीं चाहते जगत में? इंटरेस्टिंग है। मैं खाली बोल रहा था कितनी पहचान व्यक्ति कर रहा है अपने मृत वाहन से, इसको देखना चाहिए। अतः आत्मा को, और ये समझना होगा कि ये क्रियान्वित केवल आत्मा के द्वारा ही हो रहा है। कोई किसी को आप वो देना अपना एक कॉन्ट्रैक्ट या कुछ समय सेवा देना कि जब हम सो रहे हो दिन में हमारी फोटो खींच ले, पब्लिक में नहीं डालना उसको, केवल आप, आप ही देखना कि सोते समय कैसे लग रहा है। <laughs> बड़ा मैं भी बोल रहा हूँ लेकिन मेरे को मेरे को साहस नहीं कि किसी को ऐसे बोलने के लिए, बड़ा शर्म आएगी। जो अभी आप मतलब जैसे मरने के तुरंत बाद लगेंगे ना, वो बस मालूम चल जाएगा। <laughs> एक बड़ा अच्छा एक्सपेरिमेंट है ना, कोई करना नहीं, कोई नहीं देख रहे हैं, सब लोग घबरा रहे हैं ना, कोई नहीं करना चाहेगा ना। जैसे मरने के तुरंत बाद लगेंगे, अगर माना सामान्य मृत्यु हुई तो बिल्कुल वैसी स्थिति होगी, तब आप देखेंगे ओ मैं इससे अपनी पहचान कर रहा था। वेरी इंटरेस्टिंग, मृत वाहन के समान है। अतः आत्मा को कृष्ण भावनामृत के सत्कर्म में प्रवृत्त रखना चाहिए, अन्यथा वह माया द्वारा शासित कार्यों में प्रवृत्त होता रहेगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एक भक्त जो बीच में बोल रहे थे कि हम बड़े परेशान हैं, हम भाग रहे हैं, ये सेवा इतनी सारी क्लासेस हो रही हैं, ये हो रहा है, वो हो रहा है। एक मन में आ जाता है, माया, माया ही बोलती है इतना सब क्लास करने की क्या जरूरत है, आओ मैं तुम्हें क्लास देती हूँ। <laughs> गलत तो नहीं कर रहे हैं। इधर की क्लास बंद हो जाती है तो माया कहती है आओ बेटा मैं तुम्हें ट्यूशन पढ़ाती हूँ। <laughs> तुमको ये तो ध्यान नहीं दे रहे, मैं तुमको व्यक्तिगत ट्यूशन पढ़ाऊंगी। आप समझ पाते हैं? स्पेशली बुद्धि, बुद्धि के द्वारा माया काम करती है। तो वह शासित कार्य में प्रवृत्त होता ही रहेगा, क्योंकि उसे कुछ तो करना ही है। एक जिन्न होता है ना, एक जिन्न था कि भाई उसको जिन्न मिल गया, कुछ भी इच्छा पूरी कराएगा, लेकिन खाली बैठा हो तो गोली मार दूंगा तुमको, खा जाऊंगा। तो उस व्यक्ति ने क्या कहा, कहा ऐसा करो, वो खंबा है, खंबे के ऊपर जाओ और नीचे जाओ, बांस होता है ना बांस, बांस के ऊपर जाओ नीचे जाओ, ऊपर जाओ नीचे जाओ, ऊपर जाओ नीचे जाओ। ऐसे ही हमारा मन अगर भगवान की सेवा में नहीं लगा है तो मारेगा ही हमको, वो भोग के कार्य में लगाएगा। इस, इस सभी के लिए, सभी के लिए है। और आपको एक और चीज़ मैं बताना चाहूँगा, ये कैच कीजिए।
माया में आप जब भी प्रवृत्त हुए, क्यूरियोसिटी की वजह से हुए थे कि नहीं? जिज्ञासा, देखें भाई ये क्या चीज़ है, वो कुछ भी हो सकता है अगर आप विचार कीजिए तो। और यही जिज्ञासा अगर कृष्ण में फंसी रहे, आज क्या श्लोक है, आज क्या सेवा है, आज ये है, ऐसे करके करते रहे तो आपके पास समय कहाँ रहेगा। बल्कि एक बहुत अच्छे ब्रह्मचारी बता रहे थे, कह रहे थे कि ब्रह्मचारी के लिए सेवा का बैकलॉग होना ही चाहिए, होना ही चाहिए। ये सेवा रह गई कल के लिए तो कल पूरी करेगा, उसे कल वो कल के लिए वो रह गई, फिर ये रह गई, ऐसे करके पूरा जीवन समाप्त हो जाएगा। आप लोग इसको कैच कर पा रहे हैं? किसी को भी शुद्ध जीवन जीना है उसके पास एक बैकलॉग होना चाहिए। जूम पे वक्त समझ पा रहे हैं मैं क्या कह रहा हूं? खाली बैठे तो गोली मार देगी माया। Does that make sense? ये ये आप लोगों ने ये बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट अगर आप विचार करें तो। और एक भक्त को हमारे सामने भक्त दिख रहे हैं कि नहीं, एक मिनट रुक जाता हूँ, नहीं आओ, हाँ हाँ दिख गए। तो उनको व्यक्ति प्रीचिंग कर रहा, तुम लोग तुम इतने साम काम क्यों सोच रहे हो कि ये करना है प्रचार के लिए, वो करना है, ये करना है। हमने कहा ये नहीं सोचेंगे तो फिर माया अपने प्रचार के में लगा देगी आपको। तुम खाली बैठे हो ना, आओ आओ सेवा करो। कभी कभी होता है भक्त लोग जो खाली बैठे, ए तुम खाली बैठे हो, आ जाओ, जाओ सेवा करो, <laughs> ऐसा करते हैं कि नहीं? तो माया कहती है अच्छा तुम उधर सेवा नहीं करना चाहते, ठीक है इधर आओ इधर आओ। ये ये समझ लीजिए, बारंबार दूसरे अध्याय में माथा फोड़ फोड़ के पढ़ाया गया था, इंद्रियों का वेग इतना शक्तिशाली है कि आप इसको रोक नहीं सकते हैं। मेक सेंस? ये चीजें हैं। अब एक और भक्त दिख रहे हैं, मैं उनको दिख रहे हैं तो मजाक बना रहा हूं, उनको सेवा दी है, बड़े समर्थ भी हैं सेवा करने में, लेकिन मांडवली कर रहे थे। मांडवली समझते हैं? मुझसे वो कर रहे थे, क्या कहते हैं उसको, समझौता। प्रभु जी वो स्लाइड एक एक बना दें, एक ही से हम सब स्टैंडर्ड में कर लीजिए, ऐसे कर लीजिए, ऐसे कर लीजिए। नहीं, हर स्लाइड मुझे अलग चाहिए, जपा टॉक हर चीज़ अलग होती है। फिर उनको समझाया भी, देखो किससे बहुत से लोगों का लाभ हो रहा है। मन हमेशा कहेगा कृष्ण के लिए कम से कम कर ले, माया के लिए भी तो कुछ टाइम निकालना है कि नहीं। माया की सेवा कर रहे हैं तो अनादिकाल से कुछ नहीं करना माया के लिए, कुछ देखना नहीं, यूट्यूब शॉर्ट्स से कैसे चलेगा। मतलब गुस्सा नहीं होता, तब देखता हूँ चलो मैं फिर मैं दूसरा पढ़, ठीक है जितना कर सके उतना अच्छा लगे। हमने कहा, आ, हमने कहा डील हमने कर ली, ठीक है आप नहीं बनाओगे तो मैं अपने आप बना लूंगा। गुस्से में नहीं बोला, हमने कहा हमको हम जानबूझ कर मैं अपने लिए कुछ ना कुछ खुड़पेच, आप जानते होंगे मैं खुड़पेची तो हूँ, कुछ ना कुछ खुड़पेच करते रहते हैं, कुछ ना कुछ जस्ट टू कीप एंगेज भाई। या तो हम हरिदास ठाकुर जी होते कॉन्स्टेंटली हरिनाम कर रहे थे, कोई दिक्कत नहीं थी। कुछ ना कुछ खुड़पेच करते रहना चाहिए, ये कर लो ये कर लो।
ये अनुवाद कर लो। सबसे बढ़िया सेवा होती है, पता है, ये लिटरेचर की सेवा होती है ना, ये बड़ी सुंदर होती है। अनुवाद करो, समझो। आज से आज मैं आप लोग को सिखाऊंगा सूत्र तत्व, व्हाट इज दैट, महतत्व और उसका सूत्र तत्व, ये भी कहाँ से आ गया। तो अब इसमें आपकी मति फंस गई तो मति भगवान में लग गई, चक्रवर्ती पाद की टीका में है। हाँ, मैं सच समझा पा रहा हूँ आप लोगों को। मान लो कुकिंग की किसी की इच्छा है तो खूब कुकिंग करिए, खूब कुकिंग करिए, कोई दिक्कत नहीं, ये बनाऊंगा वो बनाऊंगा, ये करूंगा वो करूंगा। मुझे याद है जब पहले खिचड़ी बनाता था तो सारी जब मेरे खिचड़ी में चला जाता था। कल तो वैसे छौंक मारा, आज कड़ी पत्ता को छौंक मारूंगा, आज ये करूंगा, आज वो करूंगा, ऐसे करके पूरा जीवन आपका चला जाएगा आराम से, और बड़े खुशी में चला जाता है। जब, जब बड़ा अच्छा होता था। <laughs> Hare Krishna Hare Krishna. आज ये <laughs> वो सारी खिचड़ी जो है डेढ़ घंटे में तैयार हो जाती थी, <laughs> उसके बाद जाते थे बनाने के लिए। मैं समझता हूं कि आप भक्तों का अनुभव होगा इस प्रकार का, जब आप लोग कभी 108 आइटम बनाते होंगे भगवान के लिए। मैं, मेरा एक जीवन में एक ही अनुभव है, अभी तो हरि हरि नाम भूल गया मैं, मर गए बेचारे, उनके मार्गदर्शन में हम लोग 108 आइटम बनाए थे डिवोटी किचन में। अरे भाई हमको लगा और वाह कितना आनंद आता है इसमें। मैं पहली बार अनुभव किया कि भगवान के लिए ऐसा कुछ विशेष अब बनाइए। मुझे लगता था कि माताओं को कठिनाई महसूस होती होगी, नहीं, वो एक विशेष आनंद है। बल्कि हम लोग का ना जैसे स्पीड बढ़ती जा रही थी, उनका ये भी बना लेते और मतलब ये भी बना लेते, वो भी बना लेते। We can not eat that much, Krishna can eat everything, और आपका उत्साह बढ़ जाएगा। तो देख लीजिए कि क्या प्रवृत्ति है, उसको लगा दीजिए सेवा में, लगा दीजिए सेवा में, पूरा झोंक दीजिए और बड़ा प्रसन्न होगा। जितना प्रभुपाद जी बोलते हैं, बल्कि इसके लिए ही बोलते हैं, जितना तुम खर्च करोगे कृष्ण के लिए उतना ही तुम समृद्ध हो जाओगे, किसी भी तरह से। चाहे ज्ञान भगवान के लिए दीजिए, आप धन दीजिए, जब भी कुछ दीजिए, आप समृद्धि होंगे, क्योंकि भगवान रिटर्न में बहुत ज़्यादा देते हैं। देखा ना, आप किसी को यहाँ पे हलवा दीजिए, असमर्थ व्यक्ति, अच्छा व्यक्ति का, वो खाली बर्तन वापस नहीं करेंगे। <laughs> कि नहीं, खाली बर्तन वापस नहीं करेंगे, वो बहुत सामान देता है। तो कृष्ण को आप जो दे रहे हैं, चाहे ज्ञान दीजिए, चाहे धन दीजिए, चाहे फल दीजिए, कुछ दीजिए, कृष्ण उसके बदले में इतना देते हैं कि बस आप कुछ कल्पना नहीं कर सकते। What about making Krishna happy? कुछ कैच किया आपने? कृष्ण को सुखी करने का प्रयास करेंगे तो हम लोग कितने सुखी हो जाएंगे आप उसकी अंदाजा नहीं लगा सकते। अभी कितने सुखी है बताइए, मस्त है, मस्ती से जी रहे हैं जी। अतः आत्मा को कृष्ण भावनामृत के सत्कर्म में प्रवृत्त रखना चाहिए, अन्यथा वह माया द्वारा शासित कार्यों में प्रवृत्त होता रहेगा। मैंने एक चीज और देखी, ब्रह्मचारी आश्रम में लोग आते हैं ना, प्राय लोग सोचते हैं अब अब आराम की जिंदगी, ओ सोएंगे, <laughs> से बहुत सेवा से बहुत भागते हैं, लेकिन फिर वो सोना भी तो माया की ही सेवा है। वैसे आप धाम में रह रहे तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जनरली मैंने देखा ऐसा कि जो सेवा में उत्साहित नहीं थे फिर वो आश्रम में उत्साहित नहीं रह पाए, तो उनको सेवा वहां पे दूसरी जगह दूसरी कंपनी में मिल गई, उसका नाम है गृहस्थी, उसमें मिल गई।
लगा रहना चाहिए व्यक्ति को, उत्साह होना चाहिए। माया के संसर्ग में आकर आत्मा भौतिक गुण प्राप्त कर लेता है और आत्मा को ऐसे आकर्षणों से शुद्ध करने के लिए आवश्यक है कि शास्त्रों द्वारा आदिष्ट कर्मों में उसे संलग्न रखा जाए। ये समझ में आ गया था? अनादिकाल से भोग की वासना से वासित तो कर्म कर रहा है, गुण अर्जित कर देता है, रजोगुण, तमोगुण या सतोगुण, इसका मिक्सचर। तो शुद्ध करने का क्या तरीका है? जहां पे हो, तुम्हारा ये पॉइंट है, तुम वैश्य स्वभाव के हो, चलो शास्त्र तुमको ये बोल रहा है कि धन कमा रहे हो, भगवान की सेवा में लगाओ, गॉट it? वहां से वह आत्मा शुद्ध होना शुरू कर देगी। किंतु यदि आत्मा कृष्ण भावनामृत के अपने स्वाभाविक कर्म में निरत रहता है तो वह जो भी करता है उसके लिए कल्याणप्रद होता है। अब प्रभुपाद ने अलग ट्विस्ट लिया, ये तो सामान्य प्रोसीजर है कि वर्णाश्रम के नियमों को करे, निष्काम भाव से करे, लेकिन अब एक इंटरेस्टिंग पॉइंट प्रभुपाद कह रहे हैं कि भाई देखो, अगर उसका वो स्वाभाविक कर्म क्या है, स्वाभाविक कर्म कृष्ण के प्रति क्या है, सेवा करना, उसमें लगा दो उसको, वहां भी उसके स्वभाव के अनुसार ही लगा दिया जाता है, लेकिन वो लगा दिया तो वो जो कुछ भी कर रहा है वो बहुत अच्छा है। वर्णाश्रम के नियम कर पाए या ना कर पाए, और कौन कर पाएगा, बहुत मुश्किल है। <laughs> आप पढ़ेंगे ना तो आप कहेंगे ये तो नहीं कर सकते, नेक्स्ट वाले ये भी नहीं हो सकता, नेक्स्ट ये भी नहीं हो सकता, वो भी नहीं हो सकता, ये कुछ नहीं कर पाएंगे। लेकिन अगर भगवान की भक्ति में तुरंत व्यक्ति प्रवृत्त हो गया तो सारे सद्गुण उसमें आ जाएंगे। जब आप, इसीलिए तो हम, अच्छा ये बताइए, जो आप लोगों को प्रीचिंग हुई थी तो आप लोगों को वर्णाश्रम के नियम पालन करने के लिए बोला गया था या Hare Krishna Hare Krishna कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, क्या करने के लिए बोला गया था? Hare Krishna मंत्र। स्पष्ट समझ में आ रहा है? श्रीमद् भागवत और भक्ति, Hare Krishna मंत्र, ये अपने आप में प्रबल है जीव को शुद्ध करने के लिए, समर्थ है, समर्थ है और प्रबल है शुद्ध करने के लिए। लेकिन एक ग्रेजुअल प्रोसेस यहाँ पे बताया जा रहा है। श्रीमद् भागवत द्वारा इसकी पुष्टि हुई है। मैं संगाइए, त्यक्त्वा स्वधर्मं चरणाम्बुजं हरेर् भजन्न पक्वोऽथ पते ततो यदि यत्र क्व वा भद्रभूतमुष्य किं को वार्थ आप्तो भजतां स्वधर्मतः। बहुत अच्छा श्लोक है। त्यक्त्वा स्वधर्मम, कभी तृप्ति ही नहीं होते श्लोक से। अपने स्वधर्म को त्याग दिया उसने, जबकि भगवान यहां बोल रहे हैं स्वधर्म नहीं त्यागना चाहिए, आगे जाके त्यागवा भी देंगे स्वधर्मान परित्यज्य, लेकिन त्यक्त्वा स्वधर्मम, जो उसका स्वधर्म उसको त्याग दिया, हमसे नहीं हो रहा वो। चरणाम्बुजम हरेर, चरण अंबुजम हरे, भगवान श्री हरि के चरण कमलों की भजन कर रहा है। अपक्वोथ, अपरिपक्व है, विषय वासना रह गई या गलत लोगों का संग कर लिया, तो इस कारण से पते ततो यदि। अब ऐसा नहीं है कि जो व्यक्ति वर्णाश्रम को छोड़ करके भगवान का भजन कर रहा है तो उसका पतन ही होगा, कदाचित पतन हो जाए। वहां पे लिखा हुआ है असत्संग के द्वारा, असत्संग के कारण ही व्यक्ति का पतन होता है। ये हम लोग समझ नहीं पाते हैं, लेकिन असद वार्ता के द्वारा ही व्यक्ति के हृदय में भौतिक इच्छाएं आती हैं।
तो मान लो हो जाए तो बड़ा नुकसान हुआ, स्वधर्म भी गया, माया मिले ना राम ऐसे बोलते हैं। <laughs> स्वधर्म भी गया, स्वधर्म आचरण न करने से पाप लगा और भगवान का भजन की प्राप्ति, भगवान की प्राप्ति हुई नहीं, गिर गया तो बड़ा नुकसान हो गया। तो कहते नहीं, ये कल भी पूछा गया था, यत्र क्वा अभद्रम अभूत, अभूत मतलब हुआ और अभद्र मतलब अकल्याण, खराब चीज। तो कहने उसका क्या नुकसान हुआ, तो क्या उत्तर देंगे आप लोग? कुछ नुकसान नहीं हुआ। अमुष्य किम, अमुष्य मतलब इस व्यक्ति का और किम का मतलब क्या, उस इस व्यक्ति का, किस व्यक्ति का, जिसने स्वधर्म को त्याग दिया और भगवान के श्री हरि के चरण कमलों की, और केवल हरि की बात कर रहे हैं और किसी देवता की बात नहीं कर रहे हैं, भगवान श्री हरि के चरण कमलों का भजन कर नहीं पाया, करने का प्रयास किया और गिर गया, तो उसका क्या नुकसान हुआ? तो काफी इंटरेस्टिंग है, आप श्लोक देखें, भक्ति में सबको लाना चाहिए, सब लोग नहीं चलेंगे, कुछ लोग गिरेंगे, लेकिन गिरने वालों का भी कोई नुकसान नहीं हुआ। इस लायक ऐसे समझने का प्रयास कीजिए कि मान लीजिए कोई व्यक्ति एक, हाँ ये समझ लीजिए, जैसे कि वो आप देखा है सर्कस देखा है, लोग उसमें ऊपर से वो कलाबाजी मारते, <laughs> कलाबाजी मारते कुछ में गिर गए तो भी नेट तो है ना, <laughs> ऐसा नहीं कि हड्डी पसली टूट जाएगी, वो नेट ना हो तो, तो मरेगा बेचारा, <laughs> लेकिन क्या नुकसान हुआ, उसने प्रयास तो किया। अरे इतना ऊपर चढ़ना कोई आसान बात है, <laughs> आप ऐसे बोलेंगे कि नहीं? <laughs> फिर हो जाएगा, फिर आप जानते हैं, फिर चढ़ेगा, फिर प्रयास करेगा, और ऐसे सीखते ही है। इज इट नॉट? एग्जाम्पल मैं दे रहा हूं कि भाई कुछ भी हो, भक्ति में जो जितना कर दिया है वो हमेशा के लिए सील हो गया। ये श्लोक भी मैं अगर अप्लाई कर लूँ ना तो प्रचार में बड़ा आसान हो जाएगा। आज ही मैं थोड़ा थोड़ा अप्लाई करता हूँ कभी, मान लो कोई सो रहा है तो मैं सोचता कम से कम एक बार तो ये Hare Krishna बोलेगा ही ना। वो अलग बात है कि जब हम ट्रेनिंग दे रहे होते हैं, देने का प्रयास कर रहे होते हैं, तो मैं लोगों को थोड़ा सा टफ बनाने के लिए अच्छा भक्त बन जाए तो मैं थोड़ा सा मतलब पिछले साल डांट फटकार लगा रहा था, अभी तो हम खाली प्रेम से बोल रहे हैं कि भाई थोड़ा सा अच्छे से भक्ति कर लो। लेकिन ऐसे तो अब जो, जो लोग भी आए, जैसे मैंने राजीव का एग्जाम्पल लिया, तो आया आके उसके बाद वो वापस चला गया, नाई बन गया, फिर मर गया, लेकिन जहाँ पे आकर के उसने भजन किया हुआ तो हमेशा के लिए उसका सील हो गया ना। Does that make sense? अब किसी को आप लेके आए खाली घूमे यहाँ पे तो भी फायदा है, सो जाए तो भी फायदा है। हमारे ही मतलब एक व्यक्ति हम जानते हैं, वो मतलब रहते हैं आश्रम में, मंगल आरती उन्होंने संकल्प लिया कि पूरे जाड़े मंगल आरती नहीं जाएंगे। उन्होंने वाह निष्ठ <laughs> फिक्स्ड है भाई। तो कुछ पहले तो मुझे गुस्सा आता था, अब मैं कुछ बोलता नहीं, भाई पढ़े तो वो है, कुछ माला जाप कर रहे हैं, ठीक है, उससे मेरी माला तो नहीं रुक रही ना। मैंने उनको बता दिया जाने के लिए, हम नहीं जा रहे हैं तो क्या उसमें क्या झगड़ा करना।
आप लोग लग रहा हो ना कि मैं ही, मैं ही बोल रहा हूँ, कोई और बोल रहा है? नॉट मैं ही बोल रहा हूँ, क्योंकि श्लोक इसी प्रकार का है। पर इस जीवन में व्यक्ति अब इतनी ही प्रगति करना चाहता तो ठीक है, ये समझने का प्रयास कीजिए, बहुत धुआंधार बात है। भक्ति के संस्कार किसी भी चीज से नष्ट नहीं हो सकते हैं। <laughs> कुछ भी कर लो, पाप करो चाहे पुण्य को, मैं करने के लिए नहीं बोल रहा हूं, लेकिन पाप हो या पुण्य हो, चाहे कुछ भी हो, जो आपने Hare Krishna बोलना मत, बोलना मत, बोलना मत, नष्ट नहीं होगा। Hare Krishna Hare Krishna कृष्णा कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे बोल दिया। अरे क्यों बोल दिए भाई, ये होगा ही नहीं नष्ट। फिर भगवान बुलाने के लिए आपको ले आएंगे, फिर कहेंगे कोई व्यक्ति आपको बीट दे, आप लोग सब भगवान के पास जाओगे, मान लो नहीं गए तो फिर कोई व्यक्ति कहे देखो ये Hare Krishna मंत्र है, ये बीट बैग ऐसे <laughs> स्टार्ट चैंटिंग। बहुत आप देख रहे हैं ये श्लोक हमको बहुत अच्छा लगता है, आप लोगों को पता नहीं कैसा लग रहा है, बहुत अच्छा लगता है। लेकिन अब दूसरी तरफ देखो, को व अर्थ आप्त, आप्त मतलब प्राप्त, उस व्यक्ति को क्या प्राप्त हुआ, मतलब कुछ प्राप्त नहीं हुआ। कितना सुंदर शैली है, क्या प्राप्त हुआ ना, कुछ प्राप्त नहीं हुआ। किसको? अभजताम स्वधर्मता, जो भगवान का भजन नहीं कर रहा है और स्वधर्म का खूब अच्छे से पालन कर रहा है। बल्कि महाप्रभु आगे एक श्लोक कोट करते हैं, कहते हैं कि चारी वर्णाश्रम में यदि कृष्ण नहीं भजे, स्वकर्म करीते से ही रौरव पड़ी मजे। ये बड़ा मजेदार श्लोक है। चार आश्रम को बहुत अच्छे से पालन कर रहे हैं, लेकिन कृष्ण का भजन नहीं कर रहे, तो वो ही कर्म उसको नरक में प्रवृत्त कर देगा। काफी काफी रिवोल्यूशनरी श्लोक है कि नहीं? हम लोग को इसलिए नहीं लगता क्योंकि आजकल लोग वर्णाश्रम का पालन नहीं करते, नहीं तो वर्णाश्रम के समय में बहुत कट्टर थे वो, बहुत कट्टर थे। और एक बात और ध्यान रखिएगा कि जो व्यक्ति भगवान को अपनी इंद्रियों संयमित कर रहा है, सॉरी समर्पित कर रहा है, वो केवल खुद ही शुद्ध नहीं होगा, पूरा परिवार को लेकर के शुद्ध हो जाएगा। विप्रादिशद गुणयुताद अरविंद नाभा पादारविंद विमुखात् स्वपच वरिष्ठम मन्ये तदर्पित मनोवचने हितार्थ प्राणम पुला प्राणम पुनाति सकुलम न तु भूरि मानः। एक ब्राह्मण है और ब्राह्मण के बारह गुणों से युक्त भी है, पर लेकिन अहंकारी है, भगवान का भक्त नहीं है, विमुख है भगवान से, भगवान का भजन नहीं कर रहा है। उससे एक शपथ जो कुत्ता क्या खाने वाले क्या पैदा हुआ वो श्रेष्ठ है। कैसा क्यों मान रहे हैं? प्रहलाद महाराज बोल रहे हैं। क्यों? क्योंकि वह अपनी इंद्रियों को, इंद्रियों से यानी कि कर्म को, वाणी को भगवान की सेवा में लगा रहा है। वाणी, शरीर को, वाणी को और कर्म को, मतलब शरीर नहीं, क्या बोल गया मैं, शरीर, वाणी और मन को भगवान की सेवा में लगा रहा है, तो वह सारे कुल के साथ अपने आप को शुद्ध करता है। आप जो प्रसाद खा रहे हैं ये केवल अपने को शुद्ध नहीं कर रहे हैं। What? Yes, पूरा परिवार शुद्ध हो रहा है।
ये तो आपने पहले नहीं बताया कभी, लेकिन है लिखा, भगवान का प्रसाद खा रहे हैं, जाप कर रहे हैं, भगवान को प्रणाम कर रहे हैं, केवल आप ही शुद्ध नहीं होंगे, पूरा परिवार शुद्ध होता है। परिवार से मतलब ये नहीं बोला मम्मी पापा ओनली, पीछे के पूर्वज भी। आप लोगों को पता हो कि नहीं, दूसरे अध्याय का हम लोग को पढ़ाना चाहिए, एक्चुअली महात्मा में हम पढ़ा चुके हैं पहले भी। वो इधर से <laughs> बोल रहे हैं, परायण कर रहे हैं, उधर सारे जो है पूर्वज हैं वो वैकुंठ जा रहे हैं, सीधे वैकुंठ की प्राप्ति कर रहे हैं। सुन चुके हैं इस बात को आप लोग, है ना। अभी हम लोग परायण करेंगे तो व्यक्ति सोचेगा अरे क्यों और समय लगा रहा है, अरे पूर्वजों के लिए कुछ तो करो। तो मैं, मेरा क्या होगा, आपको उन लोगों का उद्धार करने के लिए यहाँ रुका, रुकाया जा रहा है। हम मेरी बातें शायद समझ ही रहे होंगे। तो भगवान श्री कृष्ण की सेवा करना ही सर्वश्रेष्ठ धर्म है, ये बात बोली जा रही है, उसमें चुपचाप नहीं बैठना चाहिए। नेक्स्ट, यदि कोई कृष्ण भावना में, हाँ एक बात, सॉरी सॉरी ये बहुत भूल गया मैं, कि अगर भगवान का भजन नहीं कर रहा है और स्वधर्म का आचरण मात्र कर रहा है तो वह स्वधर्म का आचरण भगवान की भक्ति में परिणत नहीं होगा। भगवान की भक्ति वर्णाश्रम से नहीं होती है। वर्णाश्रम में स्थित होकर के भी ऐसे व्यक्ति हो सकता है कि भगवान का भजन ना करे। जैसे कि क्या नाम है उसका, जरासंध, बिल्कुल भगवान कृष्ण के विरोधी था, लेकिन ब्राह्मणों का बहुत अनुकूल था। समझ पाते हैं बात? दुर्योधन बहुत बढ़िया राजा थे, लेकिन भगवान कृष्ण के भक्त बिल्कुल नहीं थे। मेक सेंस टू यू? ऐसे लोग हो सकते हैं। तो वर्णाश्रम का पालन कर रहा है तो ऐसा नहीं कि वर्णाश्रम का पालन करने से भक्ति आती, भक्ति केवल भक्तों के संग में आती है, भक्ति करने से ही आती है। इसे ये पूरा दिव्य है, ट्रांसेंडेंटल है। इसीलिए भगवान ने दूसरे अध्याय में बोला था निस्त्रय गुण भवार्जुना। सुनाई पड़ रहा है ना आपको? वर्णाश्रम सिस्टम का मैनेजमेंट इसलिए दिया था कि लोगों के गुणों के मैनेजमेंट हो जाए, लेकिन तुमको निस्त्रय गुण होना है भगवान श्री कृष्ण की भक्ति करके। आई थिंक सारी बातें समझ में आ रही होंगी, बैलेंस हो रहा होगा। फिर सुन लीजिए, भक्ति का संस्कार किसी भी पाप और पुण्य से नष्ट नहीं होता है, और भक्ति का संस्कार किसी भी पाप, पाप से तो मतलब नहीं, किसी भी पुण्य आदि से नहीं प्राप्त होता है। भक्ति करने से, चाहे अनजान अनजान कैसे भी करे, भक्त की संगत जान अनजान मिल जाए तभी भक्ति प्राप्त होती है। सीधी बात समझ लीजिए, कोविड नाइन्टीन आप जानते ही हैं, उसका वायरस किसी व्यक्ति से ही प्राप्त हो जिसके पास कोविड नाइन्टीन तभी मिलेगा, अन्यथा नहीं प्राप्त हो सकता। I think is very clear जी। यदि कोई कृष्ण भावनामृत अंगीकार कर लेता है तो भले ही वह शास्त्रानुमोदित कर्मों को न करे अथवा ठीक से भक्ति ना करे, और चाहे वह पतित भी हो जाए तो इसमें कोई, तो उसमें उसकी हानि या बुराई नहीं होगी। ये तो मेरे सारे डांट, डांटने का अधिकारी छीन ले रहा है प्रभुपाद जी का तात्पर्य। लेकिन देखिएगा, बार बार ध्यान रखिएगा, टीचर की डांट व्यक्ति को भक्ति से करने से मना करने के लिए नहीं होती है, भक्ति अच्छी करने के लिए होती है।
आप भी कभी, आप लोग भी डांटना, कभी किसी सिखा रहे हैं, कभी कभी डांटना होता है इसलिए नहीं कि उसको उसका उत्साह कम हो जाए, इसलिए कि उसका उत्साह बढ़े, वो सीख पाए भक्ति कैसे करे। जैसे मान लो आप किसी को खाना बनाना सिखा रहे हैं, अब मान लो उसमें नमक की जगह चीनी डाल रहा है, बूरा डाल दे रहा है, तो अब बोले ए पागल क्या कर रहा है ये? आप लोगों ने अपनी लड़कियों को कैसे सिखाया होगा ना, मेरे ख्याल से नहीं, अपने से सीख गए वो लोग। ए कैसी रोटी बना रही हो, ठीक से नहीं बनाती हो। उद्देश्य ये नहीं कि वो रोटी बनाए ही नहीं, उद्देश्य ये कि वो रोटी ठीक से बनाए। गॉट इट? ये प्रेम है जो थोड़ा सा डांट के रूप में परिणत होता है। I think this is very clear. किंतु यदि वह शास्त्रानुमोदित सारे कार्य करे और कृष्ण भावना भावित न हो तो ये सारे कार्य उसके किस लाभ के हैं? उदाहरण मैं आपको पहले बोल चुका हूँ, व्यक्ति को गया मैं गीता देने के लिए, हाँ हमसे सारे उपनिषद के मंत्र पढ़ लो, सीख लो। हमने कहा आपको Hare Krishna मंत्र पता है? कहता नहीं पता। तो फिर तुम्हारे उपनिषद के मंत्र का मतलब क्या हुआ? समझ में आ गया। अतः कृष्ण भावनामृत के स्तर तक पहुंचने के लिए शुद्धिकरण की प्रक्रिया आवश्यक है। अतएव संन्यास या कोई भी शुद्धिकारी पद्धति कृष्ण भावनामृत के चरम लक्ष्य तक पहुंचने में सहायता देने के लिए है, क्योंकि उसके बिना सब कुछ व्यर्थ है। अब बहुत सुंदर बात है प्रभुपाद जी बोले, मैं बताऊंगा आपको, जबरदस्त। जीव का स्वरूप है भगवान का नित्यदास, ठीक। अब यहां तक नहीं लाए तो अज्ञान में छोड़ दिया कि नहीं? जैसे मैं पूछूं वन प्लस वन क्या होता है? सिंपल टू। और बात आपको घुमा रहा है कोई व्यक्ति, देखिए वन प्लस वन हमें समाज के कल्याण करने चाहिए, वन प्लस वन ए के बराबर होता है, one plus one is equals to C, one plus one equals to Z, ये वो। तो केशव सखा प्रभु कहेंगे किसको बना रहे हो? क्यों भाई, आप तो सीए हैं, सब नंबर से खेलते ही रहे होंगे, और सीए होने की जरूरत भी नहीं है, इसे नॉट नर्सरी का बच्चा भी जानता है वन प्लस वन तो पापा, वन प्लस वन तो टू होता है, <laughs> आप इसे बातें क्यों कर रहे हैं? Are you catching this point? जो नहीं पता होता है तो व्यक्ति घुमा फिरा के बोलता है। तो जो कोई व्यक्ति आपको ये ना बता पाए कि हम हैं कौन, वो सेल्फ रियलाइज्ड नहीं है। This is amazing what Prabhupada was saying. Self realize is very simple. मैं कृष्ण का दास हूं, मुझे एकमात्र मेरा कर्तव्य है कृष्ण की सेवा करनी और करनी ही है। यहां आप देखते हैं ना कि कहाँ कहीं नौकरी करते हैं या किसी शादी हो जाती है तो कहते हैं क्या करें, मजबूरी है, ये करना ही है। कल अनुभव हो रहा था ना मजबूरी का कुछ, जिन लोगों को हो रहा था मैं उनकी तरफ देख करके बोल रहा हूं, क्या करें अब जाना ही पड़ेगा, जाने का मन तो बिल्कुल नहीं है लेकिन अब ये कोई मर गया है तो जाना ही होगा। तो फिर हमने पकड़ा, आपने कहा रुको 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 जाओ मत, <laughs> मेक सेंस टू यू.
कुछ समझ रहे हैं, सेंस ऑफ आइडेंटिटी एक जमा हुआ है मन में। देखो भाई, मुझसे बात करेंगे तो क्लास में भी आएगा, लेकिन हम कुछ मजाक नहीं बना रहे, खाली हम शिक्षा दे रहे हैं। आप समझ रहे हैं सेंस ऑफ आइडेंटिटी, हम ये हैं तो करना ही होगा। वही बात अगर भगवान के प्रति आ जाए तो आप सेल्फ रियलाइज्ड हैं। गॉट इट? बड़ा बहुत हमको वो अच्छा लगा था। क्या करें, भगवान की सेवा के भोग, भोग लगाए बिना कैसे खा सकते हैं? भगवान को तो भोग लगाना ही होगा। ऐसे ऑब्वियसली ऐसे आप नहीं करते हो, उत्साह से लगाते हो, बट अब जब अच्छा लगे बुरा लगे उससे मतलब जब करना ही होगा। एक भक्त हमको बोल रहे थे हम बीमार हैं इसलिए हम जप नहीं कर सकते। सांस लेना भी छोड़ दे रहे हैं। बीमार है तो क्या सांस नहीं भी नहीं देते, बीमार है तो खा नहीं रहे हैं। तो कठिनाई थोड़ा सा इधर सेल्फ रियलाइजेशन की है। और अमेजिंग बात क्या है कि जितनी बहुत अच्छी बात बोल के हम रुकेंगे, कृष्ण मंत्र एत स्वभाव, जेई जप कृष्ण प्रति उपजाए भाव। गॉट इट? समझ रहे हैं मैं क्यों बोल रहा हूं? जो भी व्यक्ति Hare Krishna मंत्र को जपता है तो उसका कृष्ण के प्रति जो स्वतः स्वतः स्फूर्त भाव है कि मैं कृष्ण का हूं, मुझे कृष्ण के लिए करना है, मुझे कृष्ण के लिए करना, कृष्ण के लिए ही करना है, कृष्ण से भक्तों, कृष्ण के भक्तों के लिए करना है, ये भाव उमड़ता जाता है। अब कठिनाई ये कि अगर वो जप ना करे तो फिर हम कुछ नहीं कर सकते, कोई कुछ नहीं कर सकता। लेकिन ये जो स्वतः भाव है कि मुझे कृष्ण की सेवा करनी, कृष्ण की सेवा करनी, कृष्ण की सेवा करनी, ये आने लग जाता है। बहुत अच्छा है। और अगर ये नहीं आया तो सब व्यर्थ प्रपात कोट करते हैं। वही आपका प्रसिद्ध फेवरेट श्लोक, आराधितो यदि हरि तपसः ततः किम, नाराधितो यदि हरि तपसः ततः किम। आराधना भगवान की नहीं कर रहे हो तो तपस्या का लिए कर रहे हो, और अगर आराधना भगवान की कर रहे हो तो तपस्या क्यों कर रहे हो? अंतर बहिर् यदि हरि तपसा तथा किम, न अंतर बहिर् यदि हरि तपसा तथा किम। अंदर और बाहर हरि दिख रहे तो तपस्या क्यों कर रहे हो, और अंतर बाहर अगर भगवान नहीं दिख रहे तो तपस्या क्यों कर रहे हो? तो प्रयोजन बड़ा स्पष्ट है, कृष्ण की सेवा। वहां तक वो लास्ट पॉइंट है, वहां पे ला करके कोई भी प्योरिफिकेशन प्रोसेस है वो उसको वहां पे लाके छोड़ना चाहिए, और नहीं छोड़ पा रहा है तो व्यर्थ, ये प्रभुपाद कह रहे हैं। तो आप देख रहे हैं कि प्रभुपाद जी बड़ी सुंदर तरह से Bhagavad Gita में भक्ति को ही स्थापित कर रहे हैं, चाहे कोई भी चैप्टर, और यही प्रयोजन है। ओके, सो विल स्टॉप here. कोई प्रश्न किसी बात का है तो? क्या अपराध करने से भक्ति नष्ट हो जाती है? देखिए, नष्ट नहीं होती है, लेकिन नष्ट जैसी हो जाती है, मतलब कवर्ड हो जाती है। अब वो कवरिंग कब समाप्त होगी तो क्या कह सकते हैं, ठीक है। इसीलिए अपराध से बचने का प्रयास करना चाहिए। क्या स्वभाव चेंज कर सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल कर सकते हैं। आत्मा का, क्योंकि ये स्वभाव कहाँ लॉज्ड है? आपके सूक्ष्म शरीर में लॉज है, आत्मा में नहीं लॉज्ड है। लॉज मतलब रुक, रुका हुआ है। वो हमारे सूक्ष्म शरीर में संस्कार बने हुए हैं, और यही नहीं देख रहे कि आप संस्कार, अगर स्वभाव संस्कार नहीं चेंज होते तो आप गीता क्लास में आए ही क्यों होते? इस समय अपने स्वभाव के अनुसार कुछ कर रहे होते।
है कि नहीं? बहुत से भक्त लोग मांस वास खाते थे, बचपन से मांस खाते थे, वो सब चेंज होगा कि नहीं? ये शराब पीते थे जो, तो सारे संस्कार तो चेंज हो जाते हैं, ये तो स्वाभाविक सी बात है। बल्कि स्वभाव पे विजय प्राप्त करना ही असली विजय है, क्योंकि अब आप प्रकृति पे विजय प्राप्त कर चुके हैं और यही ट्रेनिंग दी जा रही है। स्वभाव के अनुसार व्यक्ति कार्य कर रहा है, वो भी ठीक है, कार्य करेगा, लेकिन शास्त्र के अनुमोदन में कर रहा है। आप मेरी बातें समझ रहे हैं? विथ नॉलेज इज एक्टिंग, केवल स्वभाव के अनुसार कार्य नहीं कर रहा है। हम्म, क्षत्रिय है, युद्ध कर रहा है, लेकिन ज्ञान से युक्त होकर युद्ध कर रहा है, राग से से प्रेरित होकर युद्ध नहीं कर रहा है। ये युद्ध मेरे आत्मज्ञान में सहायक है, इसलिए करूंगा। वो अच्छा लग रहा है, बुरा लग रहा है, उससे कोई मतलब नहीं। ये बात पता नहीं आप लोगों के दिमाग में जा रही है कि नहीं जा रही है। जप करने से मेरी भक्ति बढ़ती है, चाहे मैं कैसे भी करूं। आप जानते ही हैं, Hare Krishna Hare Krishna बोल रहा हूं तो ये लाभ करेगा ही मुझको। अब एक पर्टिकुलर दिन आपको अच्छा लग रहा है, बुरा लग रहा है, उससे कोई मतलब नहीं है। उत्साह हमारा लगेगा कि हम करेंगे। शायद आप इस बात को समझ सके तो बहुत अच्छा रहेगा। कुछ पूछ रहे थे, माइक दीजिए माता जी का। देखो प्राय आप देखेंगे जब हम पारायण करना शुरू करेंगे तो कुछ लोगों को एकदम लगेगा कि क्या पारायण खत्म क्यों नहीं हो रहा है ऐसे करके, लेकिन नहीं, हमारे शुद्धिकरण के लिए आवश्यक हम करेंगे, उससे मतलब नहीं हमारी इंद्रियों को कैसे लग रहा है। इंद्रियों के दास हैं हम। हाँ बोलिए
प्रभु जी, जैसे दुर्योधन और जरासंध का एग्जाम्पल था कि वर्णाश्रम का धर्म का पालन कर रहे थे, तो क्या वर्णाश्रम के धर्म के पालन से चित्त की शुद्धि होती है कि नहीं?
यस। देखिए चित्त की शुद्धि, हाँ अच्छा, आप मुझे आप मैं प्रश्न कर रहा हूँ, चित्त की शुद्धि कौन करता है? माइक बताइए।
हम्म, भगवान।
इतनी धीरे बोल रही हैं, डाउट है आपको, भगवान करते हैं।
भगवान भगवान।
तो अब और, और चित्त की अशुद्धि कहाँ से हो रही है?
हम्म, बुरे कर्म से,
पूरे कर्म में प्रकृति के गुणों के द्वारा। तो प्रकृति के गुणों के स्वामी कौन है?
कृष्ण।
कृष्ण। तो वही हटाएंगे, नहीं तो कोई हटा नहीं सकता। अब उनको अप्रसन्न किया जाएगा तो कैसे होगा बताइए?
हम्म।
उन्हीं को अप्रसन्न करेगा व्यक्ति तो कैसे काम करेगा? और प्रैक्टिकल आप देख लीजिए ना, बहुत अच्छा मुझे याद आ रहा था बात की, मैं भूखा नहीं हूं। दुर्योधन ने, भगवान जब कृष्ण दूत बन के गए थे तो दुर्योधन जानता था कि ये जो खाने का बहुत शौक है, अच्छा खाना देते हैं इसको, अपनी तरफ ले लेंगे। तो भगवान श्री कृष्ण ने कहा क्या आप पांडवों को राज्य देना चाहते हैं, बात मानना चाहते हैं, समझौता करना चाहते हैं? कहते हैं नहीं। तो कहते हैं कि देखिए व्यक्ति दो परिस्थिति में खाना खाता है, या तो भूखा हो और या तो प्रेम से दिया जाए। तो कहते हैं मैं भूखा हूं नहीं और आप मुझसे प्रेम नहीं करते, तो मैं खाऊं क्यों आपके पास? तो इतना वैभव होने के बाद भगवान स्वीकार नहीं किए। ये आप, मैं ढूंढा था अभी, सुदामा की कथा है, उसमें एक श्लोक है, भगवान फिर कोट करते हैं, पत्रम पुष्पम फलम तोयम यो मे भक्त्या प्रयच्छति तदहम भक्ति उपरतम अश्नामी प्रयतात्मना। तो चक्रवर्ती बाद में प्रश्न उठाते हैं, अच्छा भक्त देगा तो खाएंगे और आपका अभक्त देगा तो कहते हैं नहीं खाऊंगा। <laughs> सिंपल सी बात है।
और वहां भगवान के बड़े सुंदर, बहुत सुंदर शब्द हैं कि मेरे बहुत अच्छा है, मेरे भक्त के द्वारा दिया गया एक इनसिग्निफिकेंट ऑफरिंग, बहुत सिंपल सी ऑफरिंग भी मुझको बहुत प्रिय है। एक फूल दे रहा है, जल दे रहा है, आपको से कोई मूल्य इस जगत में कुछ भी नहीं, लेकिन कृष्ण को वो प्रेम बहुत अच्छा लगता है। और मैं उस दिन एक एग्जाम्पल से बताऊंगा, उस दिन हम लोग प्रसाद पा रहे थे और एक व्यक्ति के पास करोड़ रुपए थे, हमारे ग्रुप में हैं ऐसे कुछ एक आध लोग हैं। तो मैंने कहा क्या आप इस सूप को पी के संतुष्ट हैं? उस दिन केवल सूप था, आपको याद है वो घटना? कहते हाँ हम पूरा संतुष्ट हैं। तो हमने कहा आप खुद पैसे वाले हो और एक दो ग्लास सूप में संतुष्ट हो गए? हाँ हो गया, क्योंकि आप भी एक व्यक्ति हैं। हम लोग पैसे के भूखे नहीं हैं, हम लोग प्रेम के भूखे हैं। प्रेम से भक्तों ने बनाया, प्रेम से आपको पिलाया, खुश हो गए एकदम। तो भगवान भी इसी प्रकार से, वो तो वो तो लक्ष्मीपति ही हैं, लेकिन वो आपकी छोटे से व्हाटएवर जो आप छोटे बच्चे की तरह बना करके ला के दे रहे हैं, आप छोटे बच्चे ही समझने का प्रयास कीजिए, कुछ बना के ला के दे रहे हैं, यद्यपि उनकी सेवा में लक्ष्मी जी लगी हुई हैं, लक्ष्मी जी या सहस्त्रों लक्ष्मी लगी हुई, फिर भी वो आपकी ऑफरिंग स्वीकार करते हैं, because his need also is love. तो ये ये सब पॉइंट पे बात, हाँ हाँ, तो व्यक्ति जब भगवान की सेवा ऐसा करता है तो भगवान अपने आप साफ कर देते हैं। हम लोग केवल गीता सुनना है, जप करना है, बाकी का सारा काम भगवान करेंगे। Make sense? तो अगर भगवान की सेवा नहीं करेंगे तो कहाँ हृदय शुद्ध हुआ बताइए, जरासंध का या दुर्योधन का या शिशुपाल आदि का, जो भी। ये लोग ऐसे पापी नहीं थे, लेकिन बहुत बहुत ब्राह्मणों का सम्मान करता था, लेकिन भगवान की बात नहीं, भगवान को सम्मान सम्मान नहीं करता था। उदाहरण दिया था कि लोग खेती कर रहे हैं और अगर राजा से झगड़ा कर ले तो, तो राजा से झगड़ा कर लोगे तो तुम्हारी खेती सफल नहीं होगी। ठीक है, और कोई प्रश्न है नहीं? So stop here now. Shrimad Bhagavad Gita की जय, Srila Prabhupada की जय, निताई गौर प्रेम। एक बात बताना भूल गया, प्रभुपाद कह रहे थे, देखिए ये पांच चार उंगली और अंगूठा ये वैसे ही कार्य कर रहे हैं जैसे मैं चाहता हूं। क्यों कार्य कर पा रहे हैं ऐसा? क्योंकि मेरे हाथ से जुड़े हैं। हाथ से जुड़ने होने का फायदा क्या मिल रहा है? They are getting constantly nourished. और ये उंगली कट करके कहीं और चली जाएगी तो ये तुरंत सड़ना शुरू कर देगी। तो जो व्यक्ति भगवान की सेवा में लगा रहेगा वो प्रसन्न रहेगा, नरिश्ड रहेगा, मेक सेंस, जीवंत रहेगा। जीवित लग रही है ना उंगली <laughs> practically. Prabhupada ji is like, हम जैसे बेवकूफ़ों को समझाने के लिए ऐसे लेके कील लेकर के ऐसे हथौड़ा मार देते हैं। कितना सिंपल सी बात है ना। मेरा हाथ किसकी सेवा करेगा? <laughs> अपने शरीर की सेवा करेगा, सिंपल बात है ना। तो जीव जो कृष्ण का दास है तो कृष्ण की सेवा में लगे रहना चाहिए, और कुछ कार्य करना इसके लिए समीचीन नहीं है। बहुत अच्छा बात प्रभुपाद जी कह रहे हैं, यही ये भगवान कृष्ण की सेवा में लगाना, बाकी तो सब फिर व्यर्थ है उसके लिए। ओके, हम्म, एक चीज़ बताना चाह रहा हूँ, बहुत मज़ेदार।